Hi friends, what's up? So here today we are with the revision session starting for May 22 and November 22 attempt. So अगर आप मई 22 दे रहे हैं, अभी हमारे सामने मई 22 का अटेम्प्ट है। मई 22 में अलग अलग कैटेगरी के बच्चे होंगे। कौन कौन से होंगे सर? पहला ऐसा बच्चा जो दोनों ग्रुप फर्स्ट टाइम दे रहा है। Sir first time mean sir debut, पहली बार, वो पहली बार जब आप अटेम्प्ट कर रहे हो। नंबर टू, जब आप अपियर करेंगे, ऐसे बच्चे जिनको अटेम्प्ट लग चुका होगा दिसंबर 21 वाला। कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने ग्रुप टू दिया था, ग्रुप वन सालों से दिया ही नहीं है, अब वो सोच रहे दोनों ग्रुप दे, या अगर उनका एक ही ग्रुप पेंडिंग है ग्रुप वन देंगे। कुछ ऐसे कैटेगरी के बच्चे होंगे जो ओल्ड सिलेबस से न्यू सिलेबस शिफ्ट होंगे। सो एवरीवन एवरीवन आपने किससे भी पढ़ रखा होगा, आपने सेल्फ कर रखा होगा, मॉड्यूल से कर रखा होगा, किसी ऑथर से कर रखा होगा, आपके सामने आज पूरा Revision सेशन आज से अपलोड होना शुरू हो जाएगा। Whatever tips I give, kindly follow those tips, for sure pass हो जाएंगे। बट जो बच्चे पहली बार दे रहे हैं appearing for both the groups, I would say खाली पास होना नहीं है, हमें एम करना है एटलीस्ट 70। Sir why 70? When you aim for 70 you land up at 60, when you aim for 60 you land up at 40, when you aim for 40 you land up in one digit guys, one digit. आए लोगों को पिछले टाइम में मार्क्स 32 34, जितना कमर का साइज है उतने, 32 34 36। सो बॉस तुम्हारे सामने अभी चीज क्लियर है कि थोड़ी सी मेहनत, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लैरिटी रखेंगे तो हम एमसीक्यू भी टैकल कर पाएंगे, डिस्क्रिप्टिव भी टैकल कर पाएंगे। क्योंकि पिछले टाइम का जो पेपर था इट वाज टफ, मानते हैं इट वाज टफ। तो हमें प्रिपेयर होना है for the worst to get the best marks. उसके लिए क्या चाहिएगा अपने को? Concept clarity. सो जितने भी सेशंस आएंगे, जो भी मैं आपको टिप्स दूंगा, आप उसको फॉलो करके रखिए। Once you start following it, for sure आपको अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। उससे पहले आप देख लीजिए कुछ बैकग्राउंड जो है, कुछ जाना पहचाना सा बैकग्राउंड लग रहा है, कहीं ना कहीं तो देखा होगा। You guessed it correct. So this is the same background जो भंवर सर यूज करते हैं, डीटी वाले सर हमारे। So all those people who have studied inter and final through us, AB and BB, हमेशा से साथ में थे, आज फिर वो साथ में आ गए। So officially now I and Bhanwar sir have tied up for law and DT lectures for final and inter. So मेरे लेक्चर्स उनके यहाँ मिलेंगे, that's bhanwarborana dot com and bbvirtuals dot com. उनके लेक्चर्स हमारे यहाँ मिलेंगे, that's letslearnindia dot in. तो अब सब कुछ दोनों जगह पे मिलेगा। Amazing thing, I know. So finally we are here with the revision session. ठीक है, अच्छा आपके पास जो भी ऑथर के नोट्स हैं आप खोल लीजिए, मॉड्यूल है मॉड्यूल खोल लीजिए, आप किसी से भी पढ़ते हैं उनकी बुक खोल लीजिए। यहाँ से मैं आपको Revision कराता जाऊंगा, मैं Revision कराऊंगा आपको मेरे नोट्स से, एंड हाथ के हाथ आपको क्वेश्चन सॉल्व करने। सर क्वेश्चंस क्यों? सी हम जंग लड़ने जा रहे हैं, हमें पता नहीं तलवार कैसे चलानी है, वहां पर जाके पैरट हो जाएगा, तोता पोपट पोपट हो जाएगा। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप कॉन्सेप्ट समझो, क्योंकि आप हजार एमसीक्यू की प्रैक्टिस करो, हजार एक बार आ सकते हैं, पर अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा ना भाई, तो इज्जत में अच्छे मार्क्स आएंगे। ठीक है, so let's start. I will be using little bit of English because lot of people from south wants to uh, attend this sessions and वो because of Hindi वो नहीं कर पाते, तो भैया हिंदी वाले थोड़ा सा बेयर कर लेना मेरा इंग्लिश को, जो पढ़ता है उनको कि हमारा इंग्लिश थोड़ा सा तोतला है, तो और सा मैनेज कर लीजिएगा। आपके सामने आपको दिख रहा होगा दिसंबर 21 का शानदार रिजल्ट, अमेजिंग। ये दिसंबर 21 के Law के, ऑडिट के, इको Law के एग्जेम्पशंस, ये जुलाई 21 रैंक 1, रैंक 18, 30, 36, एंड ये amazing results with again law, audit and eco law. After this now we have May 22। मैं पढ़ाऊंगा आपको ये नोट्स से। ये नोट्स कहाँ मिलेंगे आपको? नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप इसको अटेंड ले सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, फ्री है ये, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. उससे पहले बिफोर वी मूव कुछ चीजें समझना बहुत जरूरी है। पहला चीज, मॉड्यूल के पीछे के जो क्वेश्चंस है, टेस्ट योरसेल्फ जो है, मई 22 की मॉड्यूल अपडेट हुई है, so all those people who are appearing again, और जो पहली बार भी दे रहे हैं, आपके अगर मई 22 की मॉड्यूल नहीं है तो आईसीएआई के साइड पे जाइए, पीछे के जो क्वेश्चंस है उनको ढंग से कर लीजिएगा। फिर आरटीपी मई 22 आ चुकी है, मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पर डाल दिया है Law की आरटीपी, आप उसको अटेंड कर सकते हो, देख सकते हो। सॉल्व करना जरूरी है, लेवल वाले क्वेश्चन से एक पैटर्न पता चलता है इंस्टीट्यूट का क्या पूछ सकता है वो। नीचे mock one, mock two, mock one, mock two अभी तक आया नहीं है इंस्टीट्यूट का, आ जाएगा तो मैं उसको यूट्यूब पर डाल दूंगा। सजेस्टेड दिसंबर 21 का सजेस्टेड अभी तक आया नहीं है, जुलाई 21, जैन 21 एंड नवंबर 22, ये तीन सजेस्टेड आपके पास ऑलरेडी है, ये तीन सजेस्टेड ऑलरेडी आपके पास है, आप इनको जरूर देखिएगा, क्योंकि यहां करने से आपको पता चलेगा अच्छा बॉस क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है। शेड्यूल कैसा होना चाहिए सर? 15 दिन मैक्स। बेटा शेड्यूल कितना चाहिए? 15 दिन मैक्स। हमारे पास कुल मिला के 18 चैप्टर्स है पढ़ने के लिए। Law का सिलेबस बहुत छोटा हो गया, 18 ही चैप्टर्स है। 18 chapter, even if I do one chapter one day, अच्छा साइमल्टेनियसली आपका एक और सब्जेक्ट भी चल रहा होगा क्योंकि अभी Revision सेशन है, ठीक है। अच्छा इतना कुछ कर लिया अगर मैंने मॉडल के पीछे के आरटीपी के क्वेश्चंस एंड मेरे मॉक के क्वेश्चंस कर लिए, मैंने सजेस्टेड कर लिया बॉस, ध्यान रखिए ये करीबन आपका 60-70 मार्क कवर करता है। खाली क्वेश्चंस नहीं करना है, पहले कॉन्सेप्ट समझना है, कॉन्सेप्ट रिवाइज करना है, क्योंकि रिटेंशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। चीजें पता है हमने पढ़ी थी पर याद ही नहीं है, भैया याद करना पड़ेगा, याद करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी। दूसरा, जब हम Law की बातें करते हैं सर सेक्शन नंबर याद करना है, आंसर is yes. Sub section नहीं होता है छोड़ दीजिए, form number, days, section number याद करना जरूरी है, क्योंकि तभी प्रेजेंटेशन करोगे तभी जाके मार्क्स मिलेगा। अरे दुल्हन है दुल्हन, मेरा आंसर शीट दुल्हन है, जितना मैं दुल्हन को सजाऊंगा उतना मुझे अच्छा मार्क्स मिलेगा, जितना मेकअप कर पाओगे करो तभी जाके मार्क्स मिलेगा। Clear? So all those people who want this notes जो सामने दिख रहा है आपको, आप नीचे से डाउनलोड कर सकते हैं। ये एक स्टूडेंट है Vinay, Vinay is from I think Gorakhpur, I may be wrong, मुझे याद नहीं है, वो गोरखपुर से शायद, तो उन्होंने नोट्स बना रखे हैं, विनय सिंह करके नाम है। सो ये क्लास में डिक्टेट किए थे, उन्होंने नोट्स बनाए हैं, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. एक क्विक रिकैप देता हूं आपको सिलेबस का।
जल्दी जल्दी अपनी बुक निकाल लीजिए, नोट्स डाउनलोड कर लीजिए। ध्यान रखिएगा बच्चों, ये Revision सेशन है for detailed regular lecture, fast track batch along with the questions. आपको उसके लिए Google Drive, pen drive buy करना होगा। You can buy it from Bhanwar sir और my site it's let's learn India dot in, कहीं से भी आप ले सकते हैं। जिनको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नोट्स नहीं मिल रहे बस you can download it from the W W dot let's learn India dot in, वहां पर फ्री रिसोर्सेज करके टैब है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या जो भंवर सर की साइट है वहां पर भी फ्री रिसोर्सेज है, वहां पर भी ये नोट्स मिलेंगे, आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Sir, corporate and eco law, corporate and economic laws 100 में का पेपर है मेरा। Breakup is 70 marks and 30 marks, ठीक है। This talks about your corporate and securities law भी इसमें है, and 30 marks will talk about your eco law. Now वापस एक छोटा सा ब्रेकअप है 70 और 30 का, एमसीक्यू का और डिस्क्रिप्टिव का, एमसीक्यू का और डिस्क्रिप्टिव का। मैं 1000 एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर लूं, 1001 आ गया तो कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो सारे एमसीक्यू आप आंसर कर सकते हो। एवरेज 25 से 26 मार्क आते हैं बच्चे को। अगर आपने एमसीक्यू सही लिखे तो 25 से 26 मार्क आपको एमसीक्यू में पक्का दिखेंगे, और इतने आने ही चाहिए। मैं बोलता हूँ 30 मार्क में से मेरे को 25 आ गया, मैं एम करूंगा 30, एटलीस्ट 30, ठीक है, पर जितना सोचो उतना तो आता नहीं है। ये 70 में मैं एम करूंगा 50, सो कुल मिला के 75 माइनस 10% एग्जामिनर का मूड, मतलब 69 प्लस, फॉर श्योर एग्जाम्पशन है। ग्रुप 1 को सिक्योर करने के लिए, ग्रुप 1 को सिक्योर करने के लिए आपको एक पेपर तो इतना स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा जहां पर आपको फॉर श्योर एग्जाम्पशन आए। इट कुड बी इधर एसएफएम और इट कुड बी इधर Law, इधर एसएफएम और इधर Law, दोनों में से एक में ही फॉर श्योर एग्जाम्पशन आती है। ऑडिट तुमको ही पता है, मन की बात। एफआर पहला पेपर होता है, इंड एस है, तो भैया इंड एस में तो नदियां लगी हुई है, खत्म ही नहीं होता, समुद्र जैसा सिलेबस है। तो Law और एसएफएम, जिसको प्रैक्टिकल पसंद है बॉस एसएफएम, जिसको थ्योरी पसंद है Law, कोशिश कीजिए कि मुझे किसी भी कीमत में वहां पर एग्जाम्पशन आए, ठीक है। सो ये मेरा ब्रेकअप है, ध्यान रखना, बहुत इजी सिलेबस है, 28 चैप्टर्स है खाली, उतना अपने को करने का। So let's start with the revision. The first chapter what we are starting is foreign company. पहला चैप्टर जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बच्चों, फॉरेन कंपनी, निकाल लीजिए। अब देखो, so whatever notes you have, whoever teacher you are following it, module अगर आपके पास है सब खोल लीजिए। मैं आपको सामने स्क्रीन पे नोट्स है उसे पढ़ा रहा हूँ। ये वापस से रिपीट करता हूँ, ये बेटा Revision सेशन है फॉर मई 22। क्विक रिकैप करना आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट्स का। Let's start. 3 2 1, जय माता दी, let's rock. Sir foreign company, sir foreign company क्या होती है, ध्यान सुनना भी।
ये मेरा इंडिया, कोई हंसेगा नहीं, मजाक नहीं उड़ाएगा। सर एक कंपनी है, अज्यूम करो राहुल इंक, या अज्यूम करो मेरी वाइफ की कंपनी ले लेते अपन, baby Inc, that's baby incorporation. मेरी सगी बीवी है, उनकी एक कंपनी है बेबी इनकॉर्पोरेशन। ये उस जमाने की बात है जब बेबी और मैं सिंगल हुआ करते थे, ठीक है, long time back. Baby was born brought up in London. The baby was born and brought up in London. She came to India. She came to India. आई वो मुंबई में। अब I stay at Dharavi. So Dharavi is a world famous place, is Asia's largest slum, मैं वहां रहता हूँ। तो क्या है अपन तो क्या है अभी अपने तो क्या मारवाड़ी गुजराती में क्या है, अपन तो वो टायर घुमा रहे थे सुबह सुबह खेल रहे थे अपन तो, पता है टायर घुमाते अपने, टायर घुमा रहा था मैं। Baby came to India, hungry India, poor India. Baby ने मेरे को देखा, मैंने बेबी को देखा। बेबी बोले जो भी करूंगा तेरे साथ करूंगे। बेबी बोले मेरे को बिजनेस करना, बिजनेस बिजनेस, पैसा पैसा कमाने का है। So baby was born and brought up in London, she came to India. Baby was born and brought up in London, she came to India. उन्होंने क्या किया, मुंबई में, मुंबई में अपना एक ठेला शुरू किया, ठेला वड़ा पाव बेचने का। अब Bombay is very famous for idli also, for vada pav also. जो बच्चे अंधेरी में पढ़ चुके उनको पता होगा दस रुपए का अपना इडली मिलता है, तीन इडली, चटनी चटनी है भैया, चटनी और दो ना, बराबर। सो सेम वे उन्होंने बिजनेस शुरू किया यहाँ पर ठेला करने का, ठेला लगाया उन्होंने। So baby was born and brought up in London, वो मुंबई आए, मुंबई में उन्होंने बिजनेस शुरू किया, बिजनेस शुरू किया। पैदा किधर हुआ सर? बेबी मैम, बेबी नहीं, बेबी मैम, बेबी मैम पैदा किधर सर? वो पैदा हुई है लंदन में। धंधा कहाँ कर रही है सर? वो इंडिया में। पैदा किधर हुई है सर? वो लंदन में। धंधा किधर कर रहे हैं सर? वो इंडिया में। कौन सी कंपनी बच्चों? कौन सी कंपनी? Foreign company. कौन सी company? Foreign company. Sir foreign company का मतलब क्या हुआ? It means any company incorporated outside India. It means any company incorporated, incorporated मतलब पैदा हुआ किधर? Outside India, and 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 having a place of business in India, and having a place of business in India, and having a place of business in India, ठीक है, and conducting any business activity in India, and conducting any business activity in India, मतलब वो वड़ा पाव बेचना, वो इडली बेचना, that is called as a foreign company. Sir foreign company की डेफिनेशन कहां लिखी है? हमेशा ध्यान रखना, मैक्सिमम एक्ट्स में 99% एक्ट्स में जब वो एप्लीकेबिलिटी की बात करते हैं तो सेक्शन 1 होता है, जब वो बात करते हैं डेफिनेशंस की तो हमेशा सेक्शन 2 होता है, फिर 2 के अंदर भी बहुत सारे क्लॉजेस होते हैं। तो अगर मैं फॉरेन कंपनी की बात करता हूं वो कहता है सर सेक्शन नंबर है 242, मतलब सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 42। सर कौन से एक्ट का? बेटा कौन से एक्ट का? एग्जाम में पूरा लिखना है अपने को, कंपनीज एक्ट 2013।
क्या बोलोगे सर आप? कंपनीज एक्ट 2013, मतलब हम लोग उसको बार बार यूज करेंगे कौवा 2013। तो जहां जहां सेक्शन नंबर आएगा ना बेटा, जहां जहां वहां हमेशा आप लिखोगे कौवा 2013। जब भी रूल्स की बातें आएगी, रूल्स की बातें हम लोग को पढ़ना है, बहुत सारे रूल्स भी। कंपनीज रूल्स 2014, कंपनीज रूल्स 2014। बेटा सेक्शन नंबर कौन सा है? 242। कौन से एक्ट का? कौवा 2013। रूल्स के लिए लिख लेंगे अपन 2014। 15 के भी रूल्स है, 16 के भी रूल्स है, 17 के भी रूल्स है, पर हमको वो याद रखना मेजर रूल्स खाली 14 में लिखे हुए। ईयर लिखना जरूरी है। इंडियन कंपनीज एक्ट नहीं है, बहुत सारे बच्चों को अपने भारत से बहुत प्यार है, even I love my country, but but ध्यान रखना बेटा वो कंपनीज एक्ट 2013 इंडियन कंपनीज एक्ट नहीं है। Every word is important because you are in CA final. Welcome to CA final Sangam. हर वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इट्स द सेक्शन 242 क्या कहता है, ध्यान से देखना भी। Sir it means any company और बॉडी कॉर्पोरेट, क्या बोलोगे आप? एनी कंपनी और body corporate incorporated outside India, incorporated outside India, which has a place of business in India, which has a place of business in India, whether by itself मतलब खुद एस्टैब्लिश किया होगा, और थ्रू एजेंट मतलब किसी एजेंट को बोला होगा एस्टैब्लिश करने के लिए, whether whether physically, whether physically, whether physically मतलब दुकान है, गोडाउन है, शोरूम है, मॉल है, और और through electronic mode. Sir electronic mode मतलब वेबसाइट के थ्रू धंधा कर रहा है, वेबसाइट के थ्रू धंधा, ऐप के थ्रू धंधा कर रहा है, जैसे भी फार्म इजी वाले ऐप है, टेलीमेडिसिन, टेली टेलीकॉम, मतलब हर हर मोड में अगर वो धंधा कर रहा है, मतलब फिजिकली और इलेक्ट्रॉनिकली, क्या हो जाएगी बेटा वो मेरी foreign company. And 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 conduct any conduct any any business activity in India, and conduct any business activity in India, conduct any business activity in India. तो ये बेटा मेरी डेफिनेशन हो गई 242। कौन सी डेफिनेशन सर? 242 डेफिनेशन ऑफ फॉरेन कंपनी। बहुत सिंपल है, एनी फटाफट फटाफट, एनी कंपनी और body corporate incorporated outside India, incorporated बेटा outside India, and which has a place of business in India, which has a place of business in India, either through itself or through agent, whether physically or electronically, and conduct any business activity in India. क्या बोलोगे आप? And conduct any business activity in India. तीन बातें, तीनों बातें होगी तो वो फॉरेन कंपनी है, तीन बातें हैं, तीनों बातें होगी तो वो फॉरेन कंपनी है। बहुत सिंपल है, quickly, incorporated outside India, having a place of business in India, either through itself or through agent, whether physically or electronically, and conduct any business activity in India, and conduct any business activity in India. Section number कौन सा किया अपन ने सर? 242, 242. Sir, what is electronic mode? What is electronic mode? What is electronic mode? Sir, as per companies, bracket में क्या लिखा है? Foreign companies rules. अच्छा कैसे लिखोगे? कंपनीज लिखने का, ब्रैकेट में चैप्टर का नाम लिख देने का। अगर डायरेक्टर्स पे रूल्स लिख रहे हो कुछ तो ब्रैकेट में डायरेक्टर्स, जैसे बोर्ड मीटिंग का है तो board meeting, manager remuneration, manager remuneration, foreign company है तो ब्रैकेट में कंपनीज, कंपनीज से ब्रैकेट में फॉरेन कंपनीज रूल्स 2014, 2014। क्या बोलता है? Electronic mode means carrying out electronically, carrying out electronically, whether the main server is installed in India, in India or not. Sir मतलब ध्यान सुनना भी, एक कंपनी है, एक कंपनी है जो पैदा हुई है लंदन में, अज्यूम करो ऑल्ट इनकॉर्पोरेशन, ये पैदा हुई है लंदन में, धंधा कर रही है मुंबई में, किसके थ्रू सर? वेबसाइट के थ्रू। किसके थ्रू? वेबसाइट के थ्रू। अच्छा, इस वेबसाइट का जो सर्वर है, द वेबसाइट का server is installed, the server, the server, अरे सर्वर, द सर्वर किधर है सर? दुबई में, दुबई, दुबई, या हबीबी, अल हबीबी, वल्ला वल्ला, सर्वर दुबई या इंशाअल्लाह। बच्चों बताओ मेरे को, क्या ये कंपनी कौन सी कंपनी, फॉरेन कंपनी है? ये कंपनी जो है ना मियाँ भाई, कंपनी पैदा हुई है सर लंदन में, धंधा कर रही है मुंबई में, सर्वर किधर वेबसाइट का? दुबई में, दुबई में। अल हबीबी, अल हबीबी, बोलो बोलो, वल्ला वल्ला, फॉरेन कंपनी है या नहीं है? जोर से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी। सर ये फॉरेन कंपनी है, बिकॉज इलेक्ट्रॉनिक मोड में क्या बोला है sir, whether the main server is installed in India or not, whether the main server is installed in India or not, sir कोई फर्क नहीं पड़ता, वो इलेक्ट्रॉनिक मोड में कवर हो जाएगा सर। सर या तो वो बी टू बी कर रहे होंगे, बी टू बी, या तो वो बी टू सी कर रहे होंगे, मतलब direct to consumer, business to business कर रहे होंगे, या बी टू सी, जैसे इंडिया मार्ट वाले हो गए वो बी टू बी वाले होते हैं, अमेजॉन वाले हो गए वो बी टू बी भी है, वो बी टू सी भी है, ठीक है, कंज्यूमर्स के लिए भी, ठीक है। डेटा इंटरचेंज हो गया, अदर डिजिटल सप्लाई ट्रांजैक्शन हो गया। तो या वो लोग ऑफर कर रहे होंगे to deposit, accept the deposits, ठीक है, इनवाइट कर रहे होंगे या एक्सेप्टिंग डिपॉजिट और सब्सक्रिप्शन एंड सिक्योरिटीज, लोगों को बोलेगा आओ स्कीम में पैसा लगाओ, स्कीम तीस दिन में पैसा डबल। तो या वो लोग फाइनेंशियल सेटलमेंट्स करेंगे, जैसे यूपीआई वाला तो इंडिया वाला है, फॉरेन वाला पेपल हो गया, वेब बेस्ड मार्केटिंग हो गई कोई, सर एडवाइजरी ट्रांजैक्शन सर्विस कर रहे हैं, डेटाबेस सर्विस कर रहे हैं, डेफिनेशन है पूरी इलेक्ट्रॉनिक मोड की। सर और क्या कर सकते हो, tele marketing, tele commuting, tele medicine, education, information research, और मेरा favourite all other related data communication services. Sir ये पूरे पूरे क्या हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक मोड में आ जाएंगे। सर कैसे कर रहे हो लोग? सर ईमेल के थ्रू कर रहे हैं, मोबाइल, पता है अपन गेम खेलते बीच में से पॉपअप आता है, पबजी खेलते हुए ऐड आ जाता है वहां पर, सर सोशल मीडिया पे ऐड आ गया, क्लाउड कंप्यूटिंग हो गया, डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट हो गया, ठीक है, वॉइस और ट्रांसमिशन और अदरवाइज, कैसे भी करो सर, अगर वो पहुंचा रहे मेरी तरफ इलेक्ट्रॉनिक मीन्स में वो कवर हो जाएगा। एंड अगर वो इलेक्ट्रॉनिक मीन्स में कवर हो गया, पैदा विदेश में हुआ है, पैदा विदेश में हुआ, धंधा इंडिया में कर रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मोड के, still it is a foreign company, still it is a foreign company. समझा आपको चीजें? सो इलेक्ट्रॉनिक मोड की डेफिनेशन आ सकती है एग्जाम में, इसको एज इट इज रट्टा मारना पड़ेगा क्योंकि ये डेफिनेशन है। पहली डेफिनेशन में क्या की sir, 242, let's call it definition of foreign company. Let's quickly recap sir. It says any company incorporated outside India, having a place of business in India, established either through itself or through agent, whether physically or electronically, and conducting any business activity in India, and conducting any business activity in India. Sir electronic mode में क्या हो जाएगा, सर्वर किधर भी हो सर, देश में हो या विदेश में, वो इलेक्ट्रॉनिक मोड में कवर हो जाएगा। ये तीनों होएगा, मतलब कंडीशन वन, कंडीशन टू, कंडीशन थ्री, ये तीनों होएगा तो ही वो फॉरेन कंपनी है, तो ही वो फॉरेन कंपनी है। क्लियर सर?
जैसे ही फॉरेन कंपनी इंडिया में आती है, जैसे ही वो कंपनी इंडिया में आती है सर सबसे पहले किधर उतरेगी? एयरपोर्ट। थैंक्स, मेरे को लगा मेरे घर के टेरेस पे उतरेगी। कौन से एयरपोर्ट पे सर? इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। वाह स्मार्ट आदि, you are smart sir. Delhi, Delhi. तो जैसे फॉरेन कंपनी इंडिया आती है सबसे पहले कहां जाएगी सर? वो आरओसी ऑफ न्यू दिल्ली के पास जाएगी। किसके पास? आरओसी ऑफ न्यू दिल्ली के पास। क्या लेके जाएगी? कुछ कचरा लेके जाएगी। कचरे को क्या बोलते हैं अपन इंग्लिश में? सर स्क्रैप पे। क्या बोलेंगे? स्क्रैप पे। बच्चों क्या बोलेंगे? स्क्रैप पे। तो नेक्स्ट सेक्शन अपनी बुक में आ जाइए सर, हम लोग करने जा रहे हैं सेक्शन 380, उसको बोलते हैं documents to be delivered to ROC by foreign company. Documents to be delivered to ROC by foreign company. Sir क्या है वो स्क्रैप पे? सो एग्जाम में क्वेश्चन, अगर आप एक फॉरेन कंपनी आपको इंडिया में आके बिजनेस करना है तो व्हाट आर द डॉक्यूमेंट्स जो आपको फाइल करने, तो ये क्वेश्चन है स्क्रैप पे। So it says every foreign company shall within 30 days, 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 common days है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, डेज पूछा है इंस्टीट्यूट ने, है कहीं भी 7 डेज भी है, 14 डेज भी है, 21 डेज भी है, पर नहीं पल्ले पड़ रहा है। जय माता दी, 30 दिन सामूहिक है, मैक्सिमम जगह पर यही है, जहां स्पेसिफिक 7 है, 14 है, 21 वो अपन याद कर लेंगे, पर नहीं पढ़ रहे पढ़ रहे तो भैया 30 दिन। Sir every company shall within 30 days of establishment of business in India, किसके पास जाएगी सर? वो आरओसी के पास जाएगी। पूरे चैप्टर में अगर मैं बोलता हूं भैया विदेश में पैदा हुई है, इंडिया में चेन्नई में धंधा कर रही है, कलकत्ता में धंधा कर रही है, यूपी में धंधा कर रही है, कश्मीर में धंधा कर रही है, मुंबई में धंधा कर रही है, दिल्ली में धंधा कर रही है, कहीं भी धंधा करो, आपके लिए जो आरओसी लगेगा ना बच्चा, कौन सा है? आरओसी ऑफ न्यू दिल्ली। कौन सा आरओसी होएगा वो? हमेशा ROC of New Delhi, ROC of New Delhi. So every foreign company shall within 30 days of establishment of place of business shall deliver to ROC. कुछ नहीं बोला गया, always assume it is ROC of New Delhi. क्या देंगे सर? स्क्रैप पे। सर एस से क्या है? एस से क्या है sir? Details of secretary, directors. अरे सेक्रेटरी अपने छोटे कपड़े वाली, secretary and directors of the company containing the particulars. Sir details of secretary दो ना सर। अरे सर उसका नाम दो, एड्रेस दो, ऑक्यूपेशन दो, नेशनल नेशनलिटी दो, पैन नंबर दो सर उसका, ईमेल आईडी दो सर, फैक्स नंबर दो। अभी वो डायरेक्टर तो डिन नंबर होगा सर, जिस कंपनी में डायरेक्टर उसका सिन नंबर दो सर, सेक्रेटरी सर मेंबरशिप नंबर दो उसका। सर क्या क्या जाएगा उसका? एकदम एकदम जैसे फार्म भरते हैं फार्म, पासपोर्ट का फार्म भरते हो, लाइसेंस का फार्म भरते हो, एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे हो तुम लोग, तो वही सब चीजें, full name, surname and date of birth, coming out date, घर का पता, ईमेल आईडी दो सर, नेशनलिटी दो सर, पासपोर्ट का पासपोर्ट का डिटेल्स दो सर, पैन नंबर दो सर, ऑक्यूपेशन दो सर उसकी, सर डायरेक्टर की जो डिटेल्स है वो दीजिए सर वहां पर, सर डिन नंबर दीजिए, सीएस के लिए सर क्या देंगे अपन, मेंबरशिप नंबर। सो इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, एक बार अलग से पूछा, स्क्रैपे नहीं पूछा, पूछा कि जब अपन लोग स्क्रैपे देते हैं आरओसी को, उसमें डायरेक्टर और सेक्रेटरी का डिटेल्स जाता है। सो बेटा डायरेक्टर और सेक्रेटरी का जब वो डिटेल है तो एडिशनल डिटेल्स क्या जाएगी? सो आपको कुछ नहीं याद करना, इतना याद रखने का है। सर एडिशनल डिटेल्स क्या जाएगी यहाँ पर? Full name, surname, date of birth. रट्टा नहीं माने, समझो एक फॉर्म भर रहे हो आप तो नाम आएगा अपना, फिर डेट ऑफ बर्थ आएगा सर, फिर वो एड्रेस आता है, ईमेल आईडी, फैक्स नंबर। अब यहाँ पर डायरेक्टर तो डिन नंबर, जिस कंपनी में डायरेक्टर तो सिन नंबर, सेक्रेटरी है तो सर मेंबरशिप नंबर। तो फॉर्म को इमेजिन करो, आंसर बराबर बन जाएगा आपका। चार मार्क का आंसर एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। सो इस पॉइंट में स्क्रैपे में जो एस पॉइंट है उसके अंदर अलग से एक पॉइंट आ गया आपका। सर जैसे फॉरेन कंपनी इंडिया में आएगी ना सर, उठा के क्या लेके जाएगी सर वो? स्क्रैपे। स्क्रैपे किसको देगी सर वो? आरओसी। बेटा कौन से आरओसी को? कौन से आरओसी को sir? ROC of New Delhi, ROC of New Delhi. किसको सर? आरओसी ऑफ न्यू दिल्ली को। क्लियर सर? एस से क्या है? Secretary. C certified copy of charter, certified copy of charter, statutes, महुआ अहुआ इन इंग्लिश। ए सर ये महुआ अहुआ क्या है? Memorandum of association, articles of association. क्या बोलोगे आप? Memorandum of association, articles of association. Sir certified copy of charter, statutes, महुआ हुआ इन इंग्लिश। अब जैसे फॉर एग्जांपल अपना एक स्टूडेंट है राहुल सर, जो राहुल है, राहुल राहुल पैदा हुआ है सर युगांडा में। Uganda, guys, Uganda is a place in Africa. When you get on Africa airport, second left, third right, you will see a village called Uganda. वहां पर लोग झिंगा लाला हो हो, झिंगा लाला हो हो, झिंगा लाला हो हो ऐसा करते हैं। तो वहां वो पैदा हुआ, वो आया, बोला कि मेरे को इंडिया में बिजनेस करने का। बोला ए भी सर आपके क्लास के जो बच्चे एकदम भूखड़ हावड़े होते हैं, सात दिन मांगते रहते हैं। ओके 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 ओके, तो मैं यहाँ पर आके हंग्री इंडिया, पुअर इंडिया, इनके लिए क्या करेगा सर? जब बॉम्बे में तो क्या है सर, वहां एपिसोड होते हैं संडे के दिन एट ए एम ऑनवर्ड्स, बराबर। तो बच्चों को भूख तो लगते है भाई, यहाँ पर आके सर मैं मस्त ठेला लगाएगा इडली का, ओके कोई टेंशन नहीं है। तो जैसे ही वो राहुल इंडिया में आके इंडिया बिजनेस करना चाहेगा सर, उसको स्क्रैप ही देना पड़ेगा। अब युगांडा में कंपनी पैदा हुई है राहुल इनकॉर्पोरेशन, राहुल इनकॉर्पोरेशन पैदा किधर हुई सर? युगांडा। वो जब इंडिया में आएंगे सर, वो डॉक्यूमेंट्स लेकर आएंगे, कौन सी लैंग्वेज में होगी? करेक्ट, युगांडी। अबे गुजरात गुजराती, महाराष्ट्र मतलब मराठ, मराठे में मराठी, राजस्थान राजस्थानी, सो सेम है युगांडा युगांडी। अब तुमको पल्ले पड़ता है कि युगांडी क्या होता है? हाँ अच्छा, बोलो तुमको युगांडी समझ में आता है क्या कुछ? तो हम लोग को आज इंग्लिश ही पल्ले नहीं पड़ता, युगांडी क्या समझेगा? सेम आरओसी भी अपना भाई है, उसको भी नहीं आता। तो Law क्या बोलता है, आपको देना पड़ेगा इंग्लिश में। अगर ये इंग्लिश में नहीं है तो you have to give a certified translated copy, a certified translated copy, you have to give a certified translated copy. तो आप क्या दोगे? A certified copy of charter, महुआ, अहुआ, statues in English, in English. If not in English then a certified, certified translated copy in English, certified translated copy in English. Clear? R से full address of registered office of the company, registered of principal office of the company. Sir registered office मतलब देश का कि विदेश का? देश का कि विदेश का? सर रजिस्टर्ड ऑफिस मतलब सर विदेश, विदेश, विदेश का, विदेश का एड्रेस आएगा, करेक्ट? सर ए से डिटेल्स ऑफ ऑथराइज्ड पर्सन, क्या बोलोगे आप? Details of authorised person resident in India, details of authorised person resident in India मतलब सर अरे अभी क्या हुआ, राहुल की जो कंपनी है कुछ कांड कर दी, अब वो तो युगांडा चला गया वापस, तो भैया हमारे जो आरओसी भैया है वहां जाएंगे युगांडा में, पता चला वहां पर पत्ते पहना के उनको झिंगा लाला हो, हुका का हुका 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 का हुका हुका, आरओसी बावला हो जाएगा, बोलेगा मैं यहाँ पर काम है दिल्ली में, मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर। तो क्या होता है, फालतू में हम लोग युगांडा उगांडा नहीं जाएगा, पागल है क्या? ए राहुल तेरे इंडिया में एक आदमी का नाम देके जा जो यहाँ का रेसिडेंट होना चाहिए, तेरी कंपनी ने कुछ भी कांड किया ना, मैं उसको चिट्ठी भेजेगा, मैंने उसको चिट्ठी भेजा, इट इज अज्यूम कि मैंने वो चिट्ठी तेरे को भेजा, तो उसको बोलते हैं authorise person resident in India, authorise person resident in India. P से full address of principal place of business in India, full address of the office of company in India which is deemed to be the principal place of business in India, मतलब इंडिया का एड्रेस, ठीक है। पी ई एलिजिबिलिटी, ई से क्या बोलेगा बच्चों आप? एलिजिबिलिटी। सर एलिजिबिलिटी मतलब चिल्ला चिल्ला के वो लोग कहेंगे कि हमारा कोई भी डायरेक्टर, हमारा कोई भी प्रमोटर डिस्क्वालिफाइड नहीं है, ना तो इंडिया में ना तो विदेश में। हम लोग चिल्ला चिल्ला के सच बोल रहे हैं, सच के सिवा कुछ नहीं बोल रहे। हम लोग गीता पे हाथ रख के कसम खाता है, अरे अपनी गीता बबीता हाथ रख के कसम खाता है कि भैया देखो, none of the directors, none of the directors, none of the directors और the authorised person has been ever convicted और debarred from formation of the company and management whether in India और अब्रॉड। कोई भी हमारा डायरेक्टर, कोई भी हमारा प्रमोटर, कोई भी हमारा ऑथराइज्ड पर्सन कभी भी कोई डिस्क्वालिफाइड नहीं हुआ है। क्या होगा ये? एलिजिबिलिटी। ई से एलिजिबिलिटी। बेटा ये एलिजिबिलिटी उठा के किसको देनी है अपने को, मतलब ये स्क्रैप उठा के, सर आपको स्क्रैप उठा के आपको देना है आरओसी ऑफ न्यू दिल्ली को। सर कौन से फॉर्म में? फॉर्म नंबर है F C one, F C one. Form number क्या है? एफ सी वन, एक नंबर एफ सी वन। सर कितने दिन के अंदर? Within 30 days of establishment, within 30 days of establishment, within 30 days of establishment of business in India. देखो Sir, the above information shall be filed with ROC of New Delhi. Clear ROC of New Delhi. In form number FC1, in form number FC1 along with the prescribed fees. Sir कितने दिन के अंदर? Within 30 days, within 30 days of establishment of business in India. Clear? Clear? तो ये हो गया मेरा स्क्रैप पे। स्क्रैप पे सर फॉरेन कंपनी क्या होती है? Incorporated outside India, having a place of business in India and conducting any business activity in India. तो जैसे वो इंडिया में आएंगे उनको उठाने देना पड़ेगा स्क्रैप पे। स्क्रैप पे किसको जाएगा? आरओसी ऑफ न्यू दिल्ली को। कौन से फॉर्म में? FC1 within 30 days of establishment of place of business in India. Sir scrap में S, sir details of secretary, director, name, address, occupation, nationality, PAN number, फिर अपना passport number, DIN number, SIN number and membership number. C sir certified copy of charter महुआ हुआ इन इंग्लिश, अगर इंग्लिश में certified translate copy. R registered address, registered address कहाँ का सर? विदेश का। ए से authorised person resident in India. Sir P से place of business in India. E से एलिजिबिलिटी के भैया कोई भी डायरेक्टर हमारा डिस्क्वालीफाइड नहीं है, किसमें? ना तो डायरेक्टर ना तो authorised person, whether in India और आउटसाइड इंडिया। सारा कचरा उठा के देना आपको किसके मुंह पे? ROC of New Delhi in form number FC1। Clear? अब ऑल्ट्रेशन, बेटा ऑल्ट्रेशन मतलब क्या होता है? ऑल्ट्रेशन मतलब, ऑल्ट्रेशन की बात है सर, ऑल्ट्रेशन मतलब सर मॉडिफिकेशन, चेंजेस। अब क्या हुआ, अपना जो है स्क्रैपे है ना, स्क्रैपे, स्क्रैपे में क्या हुआ, अभी अपना एड्रेस चेंज हो गया सर, सर मेरा शायद रजिस्टर्ड ऑफिस चेंज हो गया सर, मेरा प्लेस ऑफ बिजनेस चेंज हो गया सर, मेरा कुछ शायद फोन नंबर चेंज हो गया, ईमेल चेंज हो गया। तो अगर मेरे को ऑल्ट्रेशन करना है सर, बेटा मेरे को किसमें करना है सर? ऑल्ट्रेशन करना है स्क्रैपे में। In case of any alteration, in case of any alteration in above information it should be intimated to ROC. बेटा कौन सा ROC? ROC of New Delhi in form number, form number FC2, form number क्या बेटा? FC2, form number FC2। कितने दिन के अंदर? Within 30 days of making alteration, within 30 days of making alteration, ठीक है। In case of any alteration कहां जाएगा sir? Form number FC2, registration FC1, alteration FC2। Sir एक छोटा सा सेक्शन आएगा 386C, 386C क्या कहता है? प्लेस ऑफ बिजनेस इंक्लूड दो चीजें, share transfer office, share registration office. अगर बेटा क्वेश्चन में बोला है, अगर क्वेश्चन में बोला है place of business share transfer office है, शेयर रजिस्ट्रेशन ऑफिस है, मतलब पैदा हुआ लंदन में, मुंबई में शेयर ट्रांसफर ऑफिस है, तो हम मान लेंगे कि वो जो शेयर ट्रांसफर ऑफिस है ना वो मेरा क्या हो जाएगा? प्लेस ऑफ बिजनेस। हाँ कंडीशन तीसरी भी है कि धंधा भी करना पड़ेगा, कंडीशन तीसरी भी है। तो पैदा हुआ विदेश में, पैदा हुआ विदेश में, इंडिया में क्या है उसका सर? प्लेस ऑफ बिजनेस क्या है? Share transfer office and conducting any business activity in India, तो ही जाके वो फॉरेन कंपनी बनेगी। तो सेक्शन नंबर कौन सा? 386C states place of business includes share transfer office, share registration office, share transfer office, share registration office. तो देखो हमने कौन कौन से सेक्शन कर लिए सर?
हमने 242 किया, that is called as definition. फिर हमने किया 380, that is called as scrappage. फिर हमने किया 386 C, place of business include share transfer office, share registration office, share transfer office, share registration office. Next section है 379। नेक्स्ट सेक्शन है बेटा 379, उसको बोलते हैं अपन foreign to Indian, foreign to Indian. अब ध्यान से सुनो, अब हमने क्या बात किया था, बेबी, बेबी पैदा किधर हुई सर? विदेश में। वो इंडिया आई, इंडिया में उन्होंने क्या किया, बिजनेस शुरू किया, ठीक है, मेरे साथ, मतलब मेरे साथ, तो AB, sorry, baby incorporation, incorporate in London, doing business in India, एक दुकान शुरू की उन्होंने, डूइंग बिजनेस इन इंडिया और एक दुकान शुरू की। सो बेबी इनकॉर्पोरेशन पैदा हुई लंदन में, इंडिया में क्या कर रहे हैं सब वो लोग, एक धंधा शुरू कर रहे हैं, ठीक है, एक धंधा शुरू कर रहे हैं। जब उन्होंने इंडिया में एक धंधा शुरू किया, बेबी इनकॉर्पोरेशन पैदा हुई है लंदन में, इंडिया में धंधा कर रहे हैं, सर कौन सी कंपनी, सर कौन सी कंपनी हो जाएगी, फॉरेन कंपनी। कौन सी कंपनी बेटा, फॉरेन कंपनी। अब अगर इस फॉरेन कंपनी में, अगर इस फॉरेन कंपनी में मिनिमम, मिनिमम फिफ्टी, मिनिमम 50% होगा, मिनिमम 50%, मिनिमम 50%, मिनिमम 50% of paid up share capital. बेटा मिनिमम अगर एक foreign company, how to become foreign company, incorporate outside India, having a place of business India and conducting any business act in India. If in that foreign company minimum 50% of paid up share capital is held by, paid up share capital से क्या पकड़ने का अपने को, इक्विटी पकड़ लो, प्रेफरेंस पकड़ लो, दोनों पकड़ लो, वेदर इक्विटी और प्रेफरेंस, वेदर इक्विटी और प्रेफरेंस या फिर दोनों, is held by, is held by या तो एबी, एबी कौन है, इंडियन सिटीजन, या फिर एबी लिमिटेड, एबी लिमिटेड मतलब कौन sir, Indian company, AB limited मतलब कौन sir, Indian company. If in a foreign company minimum 50% of paid up share capital is held, देखिए whether equity और preference held by Indian citizen, Indian citizen और इंडियन कंपनी, और इंडियन कंपनी, इंडियन सिटीजन और इंडियन कंपनी, इंडियन सिटीजन और इंडियन कंपनी, देन, देन बेटा ये जो विदेशी थी ना, विदेशी बेबी इंक, ये तो विदेशी थी, इस विदेशी कन्या में अगर 50% मिनिमम या तो इंडियन सिटीजन ने इन्वेस्ट कर रखा है, या अगर, अ, इंडियन कंपनी ने कर रखा है, या तो अकेले या कॉम्बो, कॉम्बो मतलब थोड़ा बहुत इंडियन सिटीजन है, थोड़ा बहुत इंडियन कंपनी में, देन दिस फॉरेन कंपनी, हम लोग कौन थे, हम लोग कौन थे, देसी, ये कन्या क्या थी, विदेशी। ये विदेशी में अगर भैया 50% मिनिमम 50% किसने डाल रखा है सर, देसी ने डाल रखा है, तो सर क्या बन जाएंगे, क्या बन जाएंगे सर, ये जो विदेशी कन्या ना, विदेशी कन्या shall be deemed, shall be deemed to be incorporated, shall be deemed to be incorporated in India, shall be deemed to be incorporated in India, मतलब क्या बन जाएगी सर ये, फॉरेन टू इंडियन, क्या बन जाएगी ये, foreign to Indian, shall be deemed to be incorporated in India, shall be deemed to be incorporated in India, बच्चों shall be deemed to be incorporated in India, क्या बन जाएगी, फॉरेन टू इंडियन। सर देखो Where not less than 50%, मतलब not less than 50% मतलब sir minimum 50% MCQ, MCQ of paid up share capital, whether equity, whether equity or preference, whether equity or preference, or partly equity or partly preference, मतलब combo of a foreign company, of a foreign company the baby is held by, is held by Indian citizen, Indian citizen or, or Indian company is held by Indian citizen or Indian company is held by Indian citizen or Indian company or, or combo or by Indian company and one or more citizens or body corporate in India. मतलब sir combo, combo Indian citizen और Indian company और, और combo, then whether singly, whether singly or in aggregate, whether singly or in aggregate, अकेला या दोनों मिला के, then such foreign company shall be deemed to be, then for such foreign company shall be deemed to be incorporated in India, shall be deemed to be incorporated in India, shall be deemed to be incorporated in India. मतलब क्या मान लेंगे इसको? Deemed Indian company. क्या मान लेंगे? Deemed Indian company. And बेटा अगर ये डीम्ड इंडियन कंपनी हो गया तो सर क्या होगा? कुछ नहीं। इनको जो फॉरेन कंपनी का जो चैप्टर है, जो भी हमने सारे सेक्शन सीखे, जो हमने सारे सेक्शन अभी सीखने वाले हैं, ये सारे तो कंप्लाई करने करने हैं, ये जो सारे सेक्शन है ये तो कंप्लाई करने करने हैं। साथ में, साथ में इनको such other provisions, such other provisions जो सीजी बताएगा वो भी फॉलो करने पड़ेंगे, as if it were a company incorporated in India. Because देखो सर फॉरेन कंपनी है, so such foreign company, such foreign company shall also comply with the provision of chapter 22, shall comply with the provision of chapter 22। बेटा चैप्टर 22 कौन सा हो गया अपना? ये फॉरेन कंपनी का chapter. And such other provision, such other provisions as may be prescribed, as may be prescribed, बताया जाएगा हमको सिलेबस में नहीं है, with regard to the business carried on by it in India as if it were a company incorporated in India. क्योंकि सर ये इंडियन कंपनी मान लेंगे तो उसको कुछ इंडियन कंपनी के भी प्रोविजन फॉलो करने पड़ेंगे जो कंपनीज एक्ट है। वो कौन बताएगा सर? वो सीजी बताएगा, अभी तक बताया नहीं है हमको, सिलेबस में नहीं है वो। हमको इतना ही बोलना है कि अगर एक फॉरेन कंपनी में मिनिमम 50% बेटा, minimum 50% of paid up capital is held either by Indian citizen or Indian company or combo, whether equity or preference, then that foreign company shall be deemed to be incorporated in India. Then such foreign company shall be deemed to be incorporated in India. क्या हो जाएगा sir problem? They have to comply with chapter 22, they have to comply with chapter 22 and such other provisions as, as, as may be prescribed, as may be prescribed. वो prescribed नहीं है, हमको सिलेबस में नहीं है। सेक्शन नंबर 379, परसेंटेज याद रखना है, मिनिमम 50% है। परसेंटेज कितना सर? मिनिमम 50%, मिनिमम 50%। तो हमने बेटा चार सेक्शन किए, क्विकली रिकॉल करते हैं अपन फटाफट जल्दी। पहला सेक्शन क्या अपन ने 242, 242 मतलब सर डेफिनेशन हो गया। सर 380, 380 मतलब सर स्क्रैप है, स्क्रैप है। 386 सी मतलब sir place of business include share transfer office, share registration office. Sir फिर हमने क्या किया 386 सी, 386 सी मतलब sir, uh, place of business include share transfer office, share registration office. फिर हमने क्या 379, 379 मतलब सर फॉरेन टू इंडियन, 379 मतलब क्या फॉरेन टू इंडियन, ठीक है। अब नेक्स्ट हम पढ़ने जा रहे हैं 381। क्या कहते हैं सर? 381 मतलब अकाउंट्स ऑफ फॉरेन कंपनी। तो 381 मतलब क्या हो जाएगा? अकाउंट्स ऑफ फॉरेन कंपनी। बहुत सिंपल है, प्रोसेस है पूरा। देखो सामने, every foreign company shall prepare the financial statements of its India business, of its India business. Every foreign company shall prepare the financial statements. FS मतलब sir financial statement, balance sheet, PNL, cash flow, notes, SOCI, statement of changes in equity. Sir ये पांच चीजें, ठीक है। Every foreign company shall prepare the financial statements of its Indian business operation as per schedule 3, as per schedule 3, बराबर अपन इंडिया में तो वही फॉलो करते हैं। और as near thereto for each financial year, for each financial year. Every foreign company shall prepare the financial statements of its India business as per schedule 3 for each financial year, including documents to be attached as per chapter 9, that is accounts of company. मैंने जो बोला कैश फ्लो, नोट्स, ओके, जो अटैच करना पड़ता है, and, and the copies of latest CFS of the parent company. अगर ये सब्सिडरी है विदेश में होल्डिंग है तो क्या अटैच करना पड़ेगा अपने को? लेटेस्ट CFS भी। बहुत सिंपल है। Every foreign company shall prepare the financial statements of its India business as per schedule 3 or as near thereto for each financial year, for each financial year, including the documents as per chapter 9, that's accounts of foreign company and copies of latest CFS, वो अपने को अटैच करना पड़ेगा पीछे। अच्छा, आपको कुछ एग्जेम्पशन चाहिए, आपको कुछ चैप्टर 9 मतलब जो मेरे को कैश फ्लो नहीं देने का है, मेरे को सोकी नहीं देने का है, मेरे को CFS नहीं देने का है, एग्जेम्पशन चाहिए, apply to CG, apply to CG for exemption, apply to CG for exemption. Number 2, sir every foreign company shall submit the above document in English. Logical है, इंग्लिश में नहीं होगा सर मेरे को क्या चाहिए? एक सर्टिफाइड ट्रांसलेटेड कॉपी। क्या चाहिए मेरे को? एक certified translated copy. Sir every foreign company shall submit to ROC in form number FC3, FC3 क्या जाएगा sir? List of place of business in India, list of place of business in India. FC1 registration, FC2 alteration, FC3 list of place of business in India, list of place of business in India, form number है FC3। Sir every foreign company along with its FS shall submit to ROC क्या क्या? Statement of related party transaction जाएगा, statement of repatriation of profit, statement of related party transaction, statement of repatriation profits and statement of transfer of funds. अरे वो डेटा क्रिएटर, सर डेटा क्रिएटर नहीं, सॉरी, पैसा यहां से वहां ट्रांसफर किया है, ओडीसीसी के लिए पैसा गया है, शॉर्ट टर्म के लिए पैसा गया है, वो भी दीजिए सर आप। सर तीन चीजें देनी पड़ेगी, statement of related party transaction, statement of repatriation profit, statement of transfer of funds, ये तीन चीजें जाएगी। Sir all above document shall be submitted to ROC within within 6 months from the close of financial year, within 6 months from the close of financial year. Sir close of financial year मतलब 31 मार्च, 6 महीना मतलब सर 30 सितंबर, 30 सितंबर तक देना है। अच्छा, however ROC can grant extension, 6 महीने में नहीं दिया आपने sir, ROC can grant extension for maximum 3 months. Question में कुछ नहीं बोला, नेवर एवर अज्यूम की एक्सटेंशन दिया यहाँ पर, आरओसी आपको 3 महीने का और एक्सटेंशन दे सकते हैं, मतलब 31 दिसंबर तक। सर Every foreign company, every foreign company shall gets the accounts audited by a दुनिया का महान इंसान कौन है वो? प्रैक्टिसिंग सीए। कौन है बेटा वो? प्रैक्टिसिंग सीए। महान इंसान कौन है? प्रैक्टिसिंग सीए। देखो अभी लेट्स डू इट अगेन। चार मार्क का आंसर, पांच मार्क का आंसर, छह पॉइंट होंगे इसके, छह पॉइंट, यस छह पॉइंट है। शॉर्ट शॉर्ट इतना ही लिखने का अपने को, as it is ditto copy paste. पहला point, every foreign company shall prepare the financial statement of its India business, of its India business as per schedule 3 और near there to for each financial year. ठीक है, साथ में क्या क्या अटैच करना है, चैप्टर 9 अकाउंट्स ऑफ कंपनी के हिसाब से जो डॉक्यूमेंट्स है ना, कैश फ्लो, बैलेंस, वो सब अटैच कर दीजिए। एंड लेटेस्ट सीएफएस की कॉपी, क्या जाएगा बेटा? लेटेस्ट सीएफएस की कॉपी। सर अगर आपको कुछ एग्जेम्पशन चाहिए, apply to CG for exemption. अब आप document should be in English, अगर वो इंग्लिश में नहीं तो सर्टिफाइड ट्रांसलेट कॉपी। सर आपको list of place of business देनी पड़ेगी, फॉर्म नंबर क्या है? FC three, FC three. Sir every foreign company along with FS क्या क्या देना पड़ेगा sir? Statement of RPT, statement of repatriation of profit, statement of transfer of funds. Above document should be submitted to ROC within 6 months. ROC आपको एक्सटेंशन दे सकता है और 3 महीने का। And it should be audited by दुनिया का महान इंसान कौन है? प्रैक्टिसिंग सीए। दुनिया का महान इंसान कौन? प्रैक्टिसिंग सीए। क्लियर? समझा आपको इतना चीज? नेक्स्ट, अब ये कुछ फाइनेंशियल ईयर की डेफिनेशन है और इस चैप्टर के लिए रेलेवेंट नहीं है, डायरेक्टर्स के लिए रेलेवेंट होगी, बट आपको बेसिक पता होना चाहिए सर होता क्या है फाइनेंशियल ईयर। सर फाइनेंशियल ईयर का मतलब होता है फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च। फाइनेंशियल ईयर का होता है फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च, बराबर, एक अप्रैल से लेके thirty first March. But sir possibility ये होती है कि सर ऐसा तो नहीं कि हर कंपनी एक अप्रैल को पैदा होगी, बराबर, कोई जून में भी तो इनकॉर्पोरेट हो सकती है, कुछ सितंबर में इनकॉर्पोरेट होगी, कुछ दिसंबर में इनकॉर्पोरेट होगी। तो वहां पर कंपनीज एक्ट ने डेफिनेशन दी कि फाइनेंशियल को कैसे समझने का। देखो पैदा हुए चार पांच साल हो गए तो हर साल April to March, April to March, April to March चलेगा। But if a company is incorporated on or before thirty first December, on or before thirty first December, जैसे कंपनी एग्जांपल मैं लेता हूं 28 दिसंबर को पैदा हुई है, 28 दिसंबर 21 को पैदा हुई है। अब मेरे पास आने वाला थर्टी फर्स्ट मार्च होगा, सो मेरा फाइनेंशियल ईयर कब खत्म होगा सर? थर्टी फर्स्ट मार्च 22, मतलब आने वाला थर्टी फर्स्ट मार्च, एकदम सिंपल भाषा में आने वाला थर्टी फर्स्ट मार्च, आने वाला thirty first March, clear. But if the company is incorporated on or after, on or after first Jan, sir company is incorporated on or after first Jan, for example fourth Jan को पैदा हुई है, फोर्थ जैन 22 को पैदा हुई है, तो मेरे पास बीच में थर्टी फर्स्ट मार्च है, बराबर, तो वो तीन महीने को अपन फाइनेंशियल ईयर नहीं पकड़ेंगे, तीन महीने को नहीं पकड़ेंगे, वो बोलता है आगे अगले साल, अगले साल, तो अगले साल वाला थर्टी फर्स्ट मार्च पकड़ेंगे, मतलब thirty first March twenty three, thirty first March twenty three. Sir ये काहे के लिए कर रहे हैं अपन? बारे में तो क्या हो जाएगा, हमेशा April to March, April to March चलेगा। द फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर को फाइनेंशियल ईयर कैसा पकड़ने का, मतलब इस वाले केस में, ये वाला जो केस है बेटा, ए इसको मैं ए मानता हूं, ए वाले केस में मेरा तीन महीने का आइडिया, तीन चार महीने जो भी आप एग्जाम्पल लोगे उतने का आपका फाइनेंशियल ईयर होगा। बी वाले केस में पंद्रह महीने के आसपास का फाइनेंशियल ईयर होगा। समझा आपको? This definition has to be seen only when the first year, जब कंपनी इनकॉर्पोरेट होगी, एग्जैक्टली सेम डेट्स पे तो इनकॉर्पोरेट नहीं होगी ना, समझा आपको? खत्म।
So not relevant for this chapter, but yes financially आपको पता होना चाहिए कहां क्या आता है। आगे देखिए अभी सर नेक्स्ट सेक्शन 381 क्या बने, 382 टू डिस्क्लोजर। क्या बोलोगे आप? 381 टू 381 अकाउंट्स ऑफ कंपनी, 382 टू डिस्क्लोजर, 382 टू डिस्क्लोजर। पहला डिस्क्लोजर क्या जाएगा? Name of company and the country in which it is incorporated. क्या? Name of the company and country in which it is incorporated. कहां लगाने का sir? Should be exhibited, should be exhibited, should be exhibited outside, outside every office, should be exhibited outside every office. हर ऑफिस के बाहर बोर्ड लगा दीजिए। Name of the company and the country in which it is incorporated should be exhibited outside every office. And place of business in India, in English and in local language, in English and in local language. Sir, name of the company and the country of incorporation should be exhibited outside every office or place of business in English and in local language, and in local language. And, and, and on all business letters, bills, letterheads and other official publications of the company. Sir, letters पे जाएगा, bills पे जाएगा, notices पे जाएगा and other official publication of the company. Sir कहाँ जाएगा? Sir, name of the company and the country of incorporation अपने ऑफिस के बाहर लगाओ, and every place of business in India and in local language, and and अपने all bills, notices, letters सबके बाहर लगा दीजिए in English language, in English language. Number two, number two ये रहा, the fact that the liability of the members is limited. बेटा क्या बोलोगे? The fact that the liability of members is limited, the fact that the liability of members is limited. कहां लगाओ sir? Same point, should be exhibited outside every office, place of business in English and in uh, local language, and on on same point है, letters, bills, notices and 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 क्या ऐड होएगा सर? प्रोस्पेक्टस लिखा है बस ने, एंड एंड यहाँ पर मिस्टेक है इसकी, एंड ये रहा प्रोस्पेक्टस एंड प्रोस्पेक्टस, खाली ऐड क्या हो जाएगा यहाँ पर? Prospectus and prospectus in English. बाकी पूरा आंसर सेम है, पूरा आंसर सेम है। आप देखो नोट्स में यहाँ पर लिखा होगा 382 टू डिस्क्लोजर्स। तो एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आएगा sir? What are the additional disclosures to be given by the foreign company, what are the additional disclosure to be given by the foreign company. बहुत सिंपल है सर। पहला पॉइंट क्या है? Name of the company and the country of incorporation. कहां लगाओ सर? अपने ऑफिस के बाहर लगाओ और प्लेस ऑफ बिजनेस के बाहर लगाओ, English and local language, and all on the letters, bills, notices in English. Number two, the fact that the liability of members is limited, the fact that the liability of members is limited, ये बात भी लगाओ। किधर लगाओ सर? सेम ऑफिस के बाहर लगाओ, प्लेस ऑफ बिजनेस के बाहर लगाओ, इंग्लिश एंड लोकल लैंग्वेज। नीचे same sir, and all on the letters, bills, notices etcetera in English. खाली क्या ऐड करना है? एंड प्रोस्पेक्टस। खाली क्या ऐड हो जाएगा वहां पर? प्रोस्पेक्टस। समझा आपको? सेक्शन नंबर क्या है बेटा? 382 टू डिस्क्लोजर्स, 382 टू डिस्क्लोजर। क्या बोलोगे आप? 382 टू डिस्क्लोजर, 382 टू डिस्क्लोजर्स।
देखो क्विक रिकैप, 242 डेफिनेशन, 380 स्क्रैप है, 386 C place of business include share transfer, share registration office, 379 foreign to Indian, 381 accounts of foreign company, 382 to disclosure, 382 to disclosure. बहुत सिंपल है। 383 सर्विस ऑफ डॉक्यूमेंट्स, बहुत ही सिंपल है। 383 सर्विस ऑफ डॉक्यूमेंट्स। अभी देखो क्या है सर, मेरा जो आरओसी है उसको कोई भी डॉक्यूमेंट देना होगा। अभी फॉरेन कंपनी का जो रजिस्टर ऑफिस है वो तो विदेश में है, वो विदेश नहीं जाएगा, याद है युगांडा वाला एग्जाम्पल, वो विदेश नहीं जाएगा, किसको देगा? ऑथराइज पर्सन को। अगर उसने ऑथराइज पर्सन को दे दिया, उसने अगर ऑथराइज पर्सन को दे दिया तो इट इज अज्यूम्ड कि उसने कंपनी को दे दिया। So it is any notice, any notice, any notice or document, any notice or document which is required to be served on foreign company shall be deemed to be served, shall be deemed to be served if it is served to authorized person which is resident in India under section 380. Scrap का ए, ए, ए authorized person कैसे दिया अपन ने? पोस्ट से दिया और इलेक्ट्रॉनिक मोड से दिया सर, पोस्ट से दिया और इलेक्ट्रॉनिक मोड से दिया, पोस्ट से दिया और इलेक्ट्रॉनिक मोड से दिया। इसको बोलते हैं अपन 383 सर्विस ऑफ डॉक्यूमेंट। क्या बोलेंगे? 383 सर्विस ऑफ डॉक्यूमेंट। आप इतना सही है, कोई भगाया नहीं है, फास्ट ट्रैक Revision कर नहीं, नहीं बेटा इतना ही है, देख लो अपने टीचर की बुक में, महंगे वाले सेम होगा। Any document or notice which is given, which is required to be served on the foreign company, it will be deemed to be served if it is given to authorized person as per section 380 या तो स्क्रैप में ए ए, इधर बाय पोस्ट दे दीजिए सर, इलेक्ट्रॉनिक मोड दीजिए। सेक्शन नंबर क्या है? 383 service of document, 383 service of document. Clear? Next 384 charges, क्या बोलेगा बच्चों आप? 384 कैसा करना है? 384 चार्जेस, 384 चार्जेस। सर चार्जेस मतलब चार्जेस, अरे वो मॉर्गेज, वो प्लेज, वो हाइपोथिकेशन करते ना अपन, सेक्शन वहां फालतू एग्जाम में आना बहुत रेयर चांस है, खाली याद करना आपने को। चार्जेस क्या है sir? The provision of section 71 मतलब debentures, the provision of section 92 मतलब annual return, the provision of section 135 मतलब CSR, the provision of section 71, the provision of section 92, the provision of section 135, the provision of section 128 मतलब books of accounts, the provision of chapter 6, chapter 6 मतलब चार्जेस वाला chapter, the provision of chapter 14 inquiry inspection investigation. कुछ नहीं, इतना याद करना है। 71, 92, 135, 128, chapter 6, chapter 14 shall apply mutatis mutandis to foreign company. मतलब अरे सर जो 71 में लिखा है सर, जो 128 में लिखा है सर, जो 92 में लिखा है सर, 135 में लिखा है सर, चैप्टर 6 में लिखा है, चैप्टर 14 में लिखा है, जितनी भी बातें लिखी है ना sir, it will apply same as it is to the foreign company. It will apply same as it is to the foreign company. Mutatis mutandis मतलब same as it is, same as it is, इतना ही है। मतलब अरे सर चार्जेस की तो हेडिंग दी है, चार्जेस का तो खाली एक ही पॉइंट बोला है वो लोग ने।
इतना ही बोला है sir. Every foreign company at the time of creation of charge, मतलब सर जब लोन लिया होगा, मॉडिफिकेशन ऑफ चार्ज जब सिक्योरिटी एनहांस की होगी या लोन एनहांस किया होगा कम किया होगा, या फिर satisfaction of charge, sir satisfaction मतलब जब पेमेंट हो गई होगी। So every foreign company at the time of creation, satisfaction, modification of charge, creation, satisfaction, modification of charge shall be intimated to ROC. Charges के में तो एक ही लाइन है, पर जब आप मॉडल से देखोगे या अगर आप बेयर एक्ट से देखोगे इतना लिखा हुआ है, 384 charges 71, 92, 128, 135, chapter 6, chapter 14 shall apply mutatis mutandis to foreign company, mutatis mutandis to foreign company. इतना ही है, इतना ही है। अब इसमें 92 में एक एनुअल रिटर्न में एक फॉर्म बोला हुआ है, ध्यान से सुनना भी। Foreign company shall prepare and file annual return in form number FC4। बेटा फॉर्म नंबर कौन सा है ये? FC4। एक second, quickly quickly. FC1 registration, FC2 alteration, FC3 list of place of business in India, FC4 annual return. FC4 क्या हो जाएगा बेटा? Annual return. Along with the prescribed fee should be filed within within 60 days from the last day of its financial year to the ROC containing the particulars as they stood on the close of the financial year. तो आपको बेटा 60 दिन में सबमिट करना है, within last day of the financial year, 31 March से 60 दिन में आपको सबमिट करना है। फॉर्म नंबर है FC4। फॉर्म नंबर बेटा कौन सा? FC4। Form number FC4, clear? Form number है FC4। थोड़ा सा डाइसी लगता है, बस 60 दिन फाइनेंशियल से कैसे होगा, वहां पर अपन अकाउंट सबमिट किया 6 महीने, मतलब 30 सितंबर, यहाँ पर बोलता है 60 दिन, कॉन्ट्राडिक्ट करता है, पर आपको एग्जाम में ये लिखने का है। I know वो कॉन्ट्राडिक्ट करेगा, आप डीप में जाके पढ़ोगे वहां पर 6 महीना लिखा हुआ है 30 सितंबर, सर अकाउंट सबमिट ही नहीं हुआ, बना ही नहीं, कैसे सबमिट कर देंगे एनुअल रिटर्न? कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, पर अपने को अभी यही लिख के चलना है। आइडियली वो होना चाहिए जब अपन अकाउंट सबमिट करते हैं, प्रैक्टिकल लाइफ में भी तो वही होता है। MGT 7 अपन AOC 4 जब सबमिट करते हैं, वो तो जब AGM हो जाते है उसके बाद सबमिट करते हैं ना अपन, 7 दिन में अक्टूबर तक सबमिट करनी होती है, बराबर। तो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं यहाँ पर, बट ठीक है, ध्यान रखना एग्जाम के लिए आपको ये पढ़ के चलना है। आया नहीं आज एग्जाम में, फॉर्म नंबर एमसीक्यू में आ सकता है, FC4 60 दिन, MC4 60 दिन, F, MC, FC4, अ, 60 दिन, बाकी हर जगह पे 30 डेज है, खाली FC4 के लिए 60 दिन है, FC4 60 दिन। क्लियर? चारों फॉर्म कर लिए, एक बार स्क्रिबल कर लेते हैं। सर FC1 क्या था सर? FC1 registration. Sir FC2 क्या था मेरा सर? ऑल्ट्रेशन। FC3 क्या था मेरा sir? Annual return, sorry list of place of business, list of place of business in India. Sir FC4 क्या है मेरा sir? Annual return. FC4 क्या है मेरा? Annual return. 1 2 3 4, 1 registration, 2 alteration, 3 list of place of business, 4 annual return. बैठ गए दिमाग में, इजी। सो ये हो गया मेरा सर 384 चार्जेस। सेक्शन स्क्रिबल कर लेते एक बार, 71, 92, 128, 135, chapter 6, chapter 14 shall Apply mutatis mutandis to foreign company, shall apply mutatis mutandis to foreign company. इतना ही पढ़ना है। सेक्शन नंबर 384। नेक्स्ट 387 क्या बोलता है? Dating of prospectus and particulars to be contained therein, मतलब कंटेंट्स ऑफ प्रोस्पेक्टस, प्रोस्पेक्टस के अंदर क्या किया जाएगा। इसी का बड़ा भाई है 389 एनेक्शर्स टू प्रोस्पेक्टस। क्या है? एनेक्शर्स टू प्रोस्पेक्टस पीछू क्या क्या लगेगा। क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, प्रोस्पेक्टस पे दो ही क्वेश्चन है। अगर 87 आता है, 87 मतलब सर प्रोस्पेक्टस के अंदर क्या क्या जाएगा, 89 मतलब प्रोस्पेक्टस के पीछू क्या क्या अटैच होएगा। Sir first, prospectus should be dated and signed before it is offered to the public to subscribe for the securities of the company. And क्या क्या जाएगा? पहला, the instrument constituting or defining the constitution of the company, मतलब कंपनी का महुआ हुआ। The instrument defining or constituting the constitution of the company मतलब कंपनी का महुआ हुआ। Number 2, the provisions under which the company was incorporated, मतलब विदेश का कंपनी से, क्या बोलोगे आप ये विदेश का कंपनी से, the provisions under which the company was incorporated. Third, the address in India where the above documents can be inspected. The above, the address in India where the above documents can be inspected. It could be place of business, but it may not be place of business. हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। And the same are not in English copy, then a certified translated copy, then a certified translated copy. Sir, the instrument defining or constituting the constitution of the company. Number 2, the provisions of the, under which the company was incorporated. Number 3, the address in India where the above documents can be inspected. बराबर? Sir, D, D से the date on which, the D से date on which the company was incorporated. E, इसको मैं D बना देता हूं, E, E से country, country in which the above documents are. D is the date on which the company was incorporated. E the country of incorporation. E is called as E से country of incorporation. F address of place of business in India. Address of place of business in India. क्या बोलता है sir? The date on which, D से क्या हो जाएगा? Date on which the company was incorporated. E country of incorporation. F address of place of business in India. Address of place of business in India. ये छह चीजें प्रोस्पेक्टस के अंदर जाएगी बच्चों, ये छह चीजें प्रोस्पेक्टस के अंदर जाएगी। क्या क्या सर? इंस्ट्रूमेंट डिफाइनिंग और constituting the constitution of the company. Sir number 2, the provisions under which the company was incorporated. Number 3, C, C क्या आएगा सर? ऐसा जगह जहां पर ये डॉक्यूमेंट्स इंस्पेक्ट कर सकते हैं। D, date on which the company was incorporated. E, country, country of incorporation. F, address of place of business in India. Address of place of business in India. Sir 1 2 3 मतलब ऊपर वाले जो तीन पॉइंट है, is not applicable, is not applicable when the prospectus is issued after 2 years of commencement of business. ABC is not applicable, मतलब 1 2 3 is not applicable when the prospectus is issued after 2 years of commencement of business. After 2 years of commencement of business. अगर बेटा आपको 2 साल हो गया धंधा किए तो आपको पहला दूसरा तीसरा देने का जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है। यहां पर मैंने लिखा हुआ है कुछ, refer example page 4, example 4 on page 9.12। तो मॉड्यूल में एक 9.12 पे एक एग्जाम्पल होगा, वो देखना जरूरी है, आपको देखना जरूरी है, ठीक है।
तो नोट्स में लिख के रखिए एग्जाम्पल 4 पेज 9.12। अगर आपके पास कोई और नोट्स है, कोई और टीचर के नोट्स है, आप वहां से लिख लीजिए वहां पर एग्जाम्पल 4 पेज 9.12 मॉड्यूल न्यू सिलेबस, क्योंकि मॉड्यूल के बीच के इलस्ट्रेशंस करने जरूरी है, क्योंकि देखो नया चीज़ है, भरोसा नहीं आया जाएगा, क्योंकि मई 22 में इंस्टीट्यूट मॉड्यूल को बहुत ज़्यादा चेंज किया है, मतलब बीच बीच में एग्जाम्पल डाल दिए, पीछे टेस्ट क्वेश्चन डाल दिए, तो जो भी अलग क्वेश्चन है मैंने यहाँ पर मार्किंग कर रखी है, तो फ्लो में हो जाएगा। तो क्या होता है, मैं जब पढ़ाऊंगा, जब आप पढ़ेंगे, जब आप एग्जाम देंगे तो याद नहीं रहेगा। बाई चांस अगर सेम क्वेश्चन आ गया तो मेरे को कभी भी रिग्रेट नहीं होना चाहिए। तो इट्स एग्जाम्पल 4 पेज 9.12। सर सेक्शन नंबर कौन सा है? 387। बहुत सिंपल है, 6 पॉइंट। ए सर, ए क्या था? विदेश का कंपनी, विदेश का महुआ हुआ, मतलब द इंस्ट्रूमेंट कॉन्स्टिट्यूटिंग और define the constitution of the company. B, the provision under which the company was incorporated. C, address in India where the above documents can be inspected. अगर वो इंग्लिश में तो certified transfer copy. D, date of incorporation. E, country of incorporation. F, address of place of business in India. सब पहले तीन देने का चाहते हैं, जब मेरे को धंधा किया कितना साल हो गए? 2 साल हो गए, 2 साल हो गए। It is issued after 2 years of commencement of business, commencement of business, ठीक है। And then you refer the example. Next section guys, next section quickly, 389। 389 क्या है सर? सर 389 is basically annexures to prospectus. 389 क्या है सर? एनेक्शर्स टू प्रोस्पेक्टस, मतलब प्रोस्पेक्टस के पीछे क्या क्या आएगा सर? सबसे पहले देखो, every company while issuing any prospectus और subscription in a securities of the company make sure क्या क्या, it should be certified by chairperson, it should be certified by chairperson and, and two other directors. It should be certified by chairperson and two other directors. Should be certified by chairperson and two other directors. The prospectus shall state that on the face of it that it has been delivered to ROC. कि हमने ROC को दे दिया। Any expert consent and other document as may prescribed shall be attached. Shall be attached. तो पहला लाइन क्या बोलोगे sir? It should be signed by two chairperson and two other director, मतलब 3 साइन होंगे सर। उसमें क्लियरली लिखना चाहिए कि हम लोग भैया आप जब इश्यू कर रहे हैं ना, ये हम लोग आरओसी को पहले दे चुके हैं, कोई और एक्सपर्ट का कुछ कंसर्न है वो पीछे आप अटैच कर दिए, पीछे आप अटैच कर दिए, ठीक है। अब रूल्स में और क्लैरिफिकेशन देखे सर, मेरे को क्या क्या अटैच करने के, 5 चीजें मेरे को अटैच करने के, क्या क्या है सर? पहला, पहला है सर मेरा any expert consent under section 388, any expert consent अगर है अटैच कीजिए। Number 2, a copy of contract for appointment of MD और manager, appointment of contract for appointment of MD और मैनेजर। अच्छा, अगर कॉन्ट्रैक्ट राइटिंग में नहीं है कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं, एक मेमोरेंडम दे दीजिए sir giving full particulars thereof. मैंने शायद कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनाया होगा पर कागज में तो लिख के दिया होगा ना, अपॉइंटमेंट लेटर तो दिया होगा ना, कुछ ईमेल पे तो दिया होगा ना, उसकी कॉपी लगा दीजिए सर। कॉन्ट्रैक्ट नहीं बना ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पर कुछ कॉपी तो होगी ना, तो उसको पीछे लगा दीजिए। पहला है expert consent. Number 2, copy of contract with MD और मैनेजर, एमडी और मैनेजर। अच्छा, एमडी मैनेजर का कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, कोई बात नहीं सर, कोई कागज तो दिया होगा ना, उसको बोलते हैं मेमोरेंडम। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन नहीं समझना है, खाली मेमोरेंडम है। C, copy of material contracts, copy of material contracts not entered in ordinary course but entered in last 2 years. Copy of material contracts not entered in ordinary course but entered in last 2 years.
लास्ट दो साल में एंटर किया सो डाले, डिटेल डालिए उसकी, पीछे अटैच कीजिए। D copy of underwriting agreement, D क्या आएगा sir? Copy of underwriting agreement अगर अंडरराइटर्स है तो। E power of attorney if the prospectus sign by the agents of directors. अरे सर डायरेक्टर ने साइन नहीं किया तो कोई अटॉर्नी, पावर ऑफ अटॉर्नी दी होगी ना, तो सर उसकी कॉपी अटैच कर दीजिए। पांच चीजें अटैच करनी है सर मेरे को, क्या क्या? एक्सपर्ट कंसेंट, पहला क्या है बच्चा? Expert consent. Number two, copy of contract of appointment of MD या मैनेजर। अच्छा अपॉइंटमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनाया, कोई मेमोरेंडम होगा, मेमोरेंडम का मतलब सर कोई अपॉइंटमेंट लेटर कुछ ना कुछ कागज होगा, उसको अटैच कर दीजिए। Third, material contract not enter in ordinary course but enter in last two years, important contract, material मतलब important contract. D sir underwriting agreement होगा उसको अटैच कर दीजिए। पावर ऑफ अटॉर्नी अगर किसी और ने साइन किया है तो, डायरेक्टर्स के अलावा किसी और ने साइन किया, पावर ऑफ अटॉर्नी। ये पांच चीजें अटैच कर दीजिए। ध्यान रखना अगर एग्जाम में आता है 87 तो प्रोस्पेक्टस के अंदर क्या क्या जाएगा सर? वो छह चीजें जाएगी जो अभी अपन ने पढ़ी, छह चीजें, ठीक है, डी ई और ये एफ, ठीक है, डी एफ। अच्छा सर प्रोस्पेक्टस के पीछे क्या क्या जाएगा सर? ये पांच चीजें, expert consent, material contracts, MD का contract, underwriting contract and power of attorney. 387, 389। Sir what was 384? Charges. 387 prospectus के अंदर क्या क्या जाएगा? 389 annexure to prospectus, prospectus के पीछे क्या क्या जाएगा? दो ही सेक्शन बचा फिर चैप्टर खत्म। 392 पेनल्टी। सर 392 क्या है बेटा? पेनल्टी। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, याद करनी पड़ेगी। अरे सर पेनल्टी पूरा याद करे, हाँ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट याद करनी पड़ेगी। कौन कौन से इंपॉर्टेंट वो मैं बताता रहूंगा आपको, याद करनी पड़ेगी। सर क्या है पेनल्टी? ध्यान से सुनो। If the foreign company contravenes any provision of this chapter, मतलब फॉरेन कंपनी कुछ भी कांड किया सर, कम मिनिमम कितना है? 1 लाख से लेके 3 लाख, 1 लाख से लेके 3 लाख, 1 लाख से 3 लाख, एंड अगर कंटिन्यू डिफॉल्ट हुआ तो पचास हजार रुपया per day, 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 fifty thousand rupees per day, fifty thousand rupees per day, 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 fifty thousand rupees per day, minimum 1 lakh, maximum 3 lakh and continue default पचास रुपये पर डे। ऑफिसर के लिए 25,000 से लेके 5 लाख, ऑफिसर के लिए 25,000 से लेके 5 लाख। हो गया खत्म, फिनिश। भगाया कुत्ते के रेस में नंगा दौड़ाया, भगाया भगाया। 4 मार्क का आंसर है सेक्शन 392, इतना ही लिखने का। Let's scribble out guys. Sir company के लिए कितना पेनल्टी है? 1 लाख से लेके 3 लाख। फॉरेन कंपनी का कुछ भी तोड़ा 1 लाख से 3 लाख, एंड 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 पचास हजार रुपया per day, per day, per day, पचास हजार रुपया पर डे पर डे। अच्छा ऑफिसर ने कुछ भी कांड किया 25,000 से लेके 5 लाख, 25,000 से लेके 5 लाख। सेक्शन नंबर कौन सा है? 392। इत्तू सा लिखने का, इत्तू सा लिखने का 4 मार्क है, इत्तू सा लिखने का है, प्रोवाइड राइट लिखे हम लोग, राइट लिखे, 4 मार्क का, समझा? इजी एकदम, 4 मार्क का आंसर।
393। अब ये कुछ छोटे छोटे सेक्शन है, ये अपने को याद करने के है, इजी से है, भाई याद कर लेते एक बार, देख समझ लेते क्या है। अब देखो तो अब 390 देखो मेन सेक्शन खत्म हो गए, खाली 390 है अपने को याद करना है, बाकी 390 छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है जो एग्जाम में आ सकते हैं। So let's not risk out, हम लोग पूरा एकदम सेफली कर लेंगे। It says 393, if a company contravenes the provision of this chapter, मतलब फॉरेन कंपनी का जो भी अपन पढ़े, फॉरेन कंपनी ने कुछ भी तोड़ा, then any contract dealing और transaction which shall not be affected. मतलब सर अभी चाइना से माल खरीद रखे, जापान से, अभी अफगानिस्तान से तो नहीं, क्योंकि वहां तो तकलीफ है, वहां से तो नहीं खरीद सकते, तो कहीं से ही माल खरीद रखा होगा, पेमेंट कर रखा होगा, तो अपन क्या बोलेंगे, अरे नहीं नहीं हम लोग ने कॉन्ट्रावेन कर दिया, हमारा तो क्या लग रही है हमारी, तो हम पेमेंट नहीं करेंगे। Law बोलता है ये फॉरेन कंपनी है, तूने कांड किया है ना, पर तेरा जो परचेस का जो ट्रांजेक्शन जो पेमेंट करनी है वो तो करनी पड़ेगी तेरे को, वो तो करनी पड़ेगी। The company shall not be entitled to file any suit, claim, set off, make counter claim or institute any legal proceedings. Sir आप केस नहीं कर सकते हो, आप कुछ सेट ऑफ क्लेम नहीं कर सकते हो, आप कोई केस नहीं कर सकते हो, आप कोई लीगल प्रोसीडिंग नहीं कर सकते हो until the company has comply with the provision of with the provisions applicable to it. जब तक आप इस Law का इस इस चैप्टर का जो कॉन्ट्रावेंशन है वो ठीक नहीं कर देते हो, तब तक ना तो आप केस कर सकते हो, ना आप सेट ऑफ क्लेम कर सकते हो, ना आप कोई सूट कर सकते हो, ना कुछ क्लेम कर सकते हो, कुछ भी कुछ भी नहीं कर सकते। तो यूल बी स्टैचू। सर बाहर वाला कर सकता है, हाँ, लोग तुम्हारी आके बजा सकते हैं पर तुम किसी की बजा नहीं सकते हो। लोग तुम्हारी आके बजा सकते हैं पर सर तुम किसी की बजा नहीं सकते हो। समझे आपको? सेक्शन नंबर कौन सा है ये? 393। बेटा सेक्शन नंबर कौन सा है? 393। सेक्शन नंबर 393। क्लियर? अब आ जाइए last section 390, offer of IDR, Indian depository receipts. Offer of IDR, Indian depository receipts. Sir ये क्या होता है? इंडियन डिपॉजिटरी रिसीट्स सर मतलब ध्यान से देखो, इंडियन डिपॉजिटरी रिसीट्स। अब एक कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, मुंबई में हेडक्वार्टर्ड है। उनको इंडिया मार्केट से इंडिया मार्केट से पैसा उठाना है, उनको इंडिया मार्केट से पैसा उठाना है। बेटा उनको इंडिया मार्केट से पैसा उठाना है तो क्या इश्यू करेंगे सर वो लोग? शेयर्स। क्या लेकर आएंगे सर वो लोग? आईपीओ लेके आ सकते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफर, या फिर एफपीओ लेकर आ सकते हैं, फर्दर पब्लिक ऑफर। तो अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को, रिलायंस इंडस्ट्रीज को इंडिया से पैसा उठाना है तो क्या लेकर आएंगे सर वो लोग? शेयर्स लेकर आएंगे। क्या लेकर आएंगे? शेयर्स।
अच्छा, अगर रिलायंस को विदेश से, रिलायंस को विदेश से पैसा उठाने का, विदेश से, विदेश से, तो सर क्या इशू करेंगे सर? वो लोग जीडीआर इशू कर सकते हैं, आईडीआर इशू कर सकते हैं, सॉरी जीडीआर इशू कर सकते हैं सर ये लोग, या तो वो लोग एडीआर इशू कर सकते हैं, या तो जीडीआर या तो एडीआर, ग्लोबल डिपॉजिट रिसीट्स या फिर अमेरिकन डिपॉजिट रिसीट्स। सूना सूना लम्हा लम्हा, याद है एसएफएम ओवरहेड्स, एसएफएम में सीखे होंगे जीडीआर एडीआर। हाँ बाबू, हाँ बाबू सुना लोगो थाना था बाबू ने जीडीआर एडीआर एसएफएम एसएफएम याद आया? अच्छा, पर सर एक फॉरेन कंपनी है, मतलब कौन सी सर? अज्यूम करो एप्पल इंक या माइक्रोसॉफ्ट इनकॉर्पोरेशन, ठीक है, उनको अगर पैसा चाहिए किधर? इंडिया से, इंडिया से, तो सर क्या वो कैसे इशू करेंगे लोग, कैसे पैसा उठाएंगे मार्केट से? इंडियन मार्केट से। ध्यान से सुनना, जब रिलायंस को, रिलायंस को शेयर्स मतलब पैसा चाहिए था इंडियन मार्केट से, तो उन्होंने क्या इशू किया? शेयर्स इशू किया आईपीओ एफपीओ के थ्रू। अच्छा, जब रिलायंस को विदेश से पैसा चाहिए था, विदेश से पैसा चाहिए था, तो उसने क्या किया? अपने शेयर्स, अरे अपने शेयर्स गिरवी रखे किसके पास? एक कस्टोडियन के पास। वो कस्टोडियन ने क्या किया? उसको कन्वर्ट किया किसमें सर? डिपॉजिटरी रिसीट्स में। कौन सी वाली सर? जीडीआर अगर ग्लोबल चाहिए तो, अगर यूएस में चाहिए तो अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट्स, बराबर। कैमरा इशू, टेक्निकल इशू। जब इंडियन कंपनी फॉरेन से पैसा उठाना चाह रही है तो वो अपने शेयर्स इशू नहीं कर सकती। वो लोग क्या देंगे? शेयर्स गिरवी रखेंगे किसके पास? कस्टोडियन के पास। वो कस्टोडियन क्या करेगा? कन्वर्ट करेगा उसको डिपॉजिट रिसीट्स में, दैट इज एडीआर और जीडीआर, बराबर। और जब इंडिया वाले विदेश जाते इतना नखरा कि नहीं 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 तुम लोग अपना शेयर रखो, शेयर से कन्वर्ट करेंगे हम लोग जीडीआर एडीआर में, उसके बाद ही जब वो इशू होगा तब पैसा उठाओगे तुम लोग। Same way, same way, same way अगर फॉरेन कंपनी को बच्चों, मतलब एप्पल को इंडियन मार्केट से, इंडियन मार्केट से पैसा उठाने का है तो क्या करेगा सर? वो उसका जो भी सिक्योरिटीज है, जो भी यूनिट्स है, वो किसको देगा? कस्टोडियन को देगा। अब वहां पर शेयर्स बोलते हैं, यूनिट्स बोलते हैं, अपने को नहीं पता, अपन कभी विदेश गए नहीं, अब अपन अभी आज तक कभी नाला सोपारा के आगे गए नहीं, क्योंकि अपने पास राशन कार्ड है खाली, पासपोर्ट नहीं है। तो सर वो लोग क्या करेंगे? कस्टोडियंस को अपने यूनिट्स देंगे, फिर वो कन्वर्ट करेगा किसमें? डिपॉजिटरी रिसीट्स में। कौन से डिपॉजिट रिसीट्स बच्चों? कौन से deposit receipts? Indian depository receipts. कौन से deposit receipts? Indian depository receipts. मतलब तो यहां से कंक्लूजन निकलता है, कैन इंडियन कंपनी, बच्चों ध्यान सुनना, can an Indian company, can an Indian company issue IDR, can an Indian company issue IDR? बोला अच्छा, can Indian company issue IDR? No, नहीं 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 sir. Can a foreign company, can a foreign company issue IDR? Yes. Can a foreign company issue IDR? The answer is yes. Can a company, ध्यान सुनना, can a company which is incorporated in London, place of business in London, incorporated in London, place of business in London, मतलब इंडिया से कोई लेना देना नहीं है। Can they issue IDR? Can they issue IDR? The answer is yes. Incorporated in London, place of business in Mumbai, can they issue IDR? The answer is yes. Incorporated in Mumbai, place of business in Mumbai, can they issue IDR? No. Incorporated in Mumbai, place of business in London, can they issue IDR? No. क्योंकि सर ये दोनों केस में वो क्या बन जाएगी मेरी इंडियन कंपनी। इंडियन कंपनी को अगर विदेश से पैसा उठाना तो वो जीडीआर और एडीआर से लेकर आएंगे ना। अच्छा, तो इसका मतलब क्या हुआ इन दोनों का? बेटा यहां से एक रूल निकलता है कि whether you are a foreign company as per 242 और whether you are not a foreign company as per 242, you can issue IDR. You can issue IDR whether you are a foreign company or whether you are not a foreign company, boss, you can issue IDR. You can issue IDR. समझो आपको, you can easily issue IDR. देखो अभी सर रूल्स कौन बताएगा? सीजी। रूल्स कौन बताएगा? सीजी। पैसा आएगा जाएगा तो सर पैसे के लिए इंडिया में बड़ी कौन है? पैसे के इंडिया में बड़ी बड़ी कौन है? बड़ी मतलब बॉडी, बॉडी कौन है? माई बाप कौन है? करेक्ट, आरबीआई। वही लिखा है देखो, the CG, the CG shall make application, shall make rules. The CG shall make rules applicable for offer of IDR, requirement of disclosure in prospectus related to IDR. क्या क्या आईडीआर जब इशू करोगे तो प्रोस्पेक्टस में क्या क्या जाना चाहिए, the manner in which IDR shall be dealt, the manner of sales, transfer, transmission of IDR, सब कुछ सब कुछ कौन बताएगा? सीजी बताएगा। The an IDR can be issued by a company which is incorporated outside India, incorporated outside India, whether or not, whether or not it has established, whether or not it has established or may or may not establish any place of business in India, or may or may not establish any place of business in India. That is, whether or not, whether or not it is a foreign company, whether or not it is a foreign company, whether or not it is a foreign company as per 242, it shall comply with SEBI and RBI directions. It shall comply with SEBI and RBI directions. बहुत सिंपल है। सीजी रूल्स बनाएगा, सेबी और आरबीआई के डायरेक्शन फॉलो कर लीजिए, क्योंकि भैया शेयर्स की बात है, इंडिया में कौन आता है सर? माई बाप सेबी है, पैसों की बात है, माई बाप आरबीआई है। The most important concept is कि आपको देखना है पैदा किधर हुआ है। अगर पैदा विदेश में हुआ है, इंडिया में बिजनेस है नहीं है, they can issue IDR, they can issue IDR. Clear? चार फॉर्म देख लीजिए आपको आते हैं क्या। FC one sir, FC one registration तीस दिन के अंदर, एफसी टू ऑल्ट्रेशन तीस दिन के अंदर, FC three list of place of business, list of place of business sir कितने महीने के अंदर? छह महीना, within six month from the end of the financial year, बराबर बोलते हैं above document should be submitted within six month from the end of the financial year. तीन महीने का से अपने को एक्सटेंशन दे सकता है। अच्छा, F C four, F C four क्या बेटा? Annual return, FC four annual return sir within sixty days from the last day of financial year. यहाँ पर मिस्टेक है बट अपन ये बोलेंगे from the last day of financial year. Sir क्यों याद कर रहे हैं अपन ये? एमसीक्यू आ सकता है। FC one registration, FC two alteration, FC three annual return, list of place of business, FC four annual return, FC four annual return.
चैप्टर फिनिश, समाप्त, जाला, થઈ ગયું, પતી ગયું। आई थिंक एक घंटा लगा होगा मेरे हिसाब से, एक घंटा दस मिनट होता, दस मिनट अपना इंट्रो था, एक घंटे में चैप्टर खत्म। मैंने आपको एक घंटे में रिवाइज करा दिया पूरा, हर सेक्शन जो एग्जाम में आने की फुल संभावना है सारे करा दिया आपको, अपने मॉडल से, टीचर की बुक से, महंगे वाले नोट्स से, चार्ट से, ये बुक वो बुक, जहां से भी आपको पढ़ना पढ़ लीजिए, इतना ही पढ़ना होता है। एग्जाम में इसी पे क्वेश्चन घूमेगा। हाथ किया जैसे चैप्टर खत्म हो गया, solve the question, whatever questions you have, you have module, you have किसी किसी ऑथर का बुक है, मेरा नोट्स पड़ा हुआ है, क्वेश्चन बैंक पड़ा हुआ है, वो कर लीजिए, बहुत इतना कर लो बहुत। चार से लेके छह mark, it could go on eight also, अगर एमसीक्यू पकड़ते हैं अपन, चार से लेके आठ मार्क की बेटे चैप्टर है फॉरेन कंपनी, खत्म, स्वाहा, फिनिश। अगर पसंद आ गया तो बेटा ध्यान रखना, एक तो do like the video and share with your friends, and अपने स्विस बैंक में दो रुपये डिपॉजिट कर देना, हो गया एक घंटे में। जब सेकंड टाइम Revision करोगे आधा घंटे में, जब थर्ड टाइम Revision करोगे मे बी लाइक पंद्रह से बीस मिनट, इतना ही पढ़ना है। आ जाओ, let's quickly recall. Sir 242 क्या है डेफिनेशन, 380 स्क्रैप पे, स्क्रैप पे, स्क्रैप पे FC one ROC of New Delhi, 386 C place of business include share transfer share registration office, 379 sir foreign to Indian, three eighty one accounts, 382 2 2 2 2 जल्दी जल्दी टू डिस्क्लोजर, 383 सर्विस और डॉक्यूमेंट, 384 4 4 4 चार्जेस, 387 387 is sir अपना कंटेंट्स ऑफ प्रॉब्लम, 389 इसकी माँ का सर अभी आया था, साकिना का sir, annexure to prospectus, 392 penalty, 390 IDR, 390 IDR, हो गया खत्म। चलो बिना देखे करते एक बार, कोई बुक में नहीं देखेगा, पटपट ये छोड़ो, ये सब क्या है, हाँ, आ जाओ, let's do it quickly. बिना देखे पूरा चैप्टर पांच मिनट में पूरा चैप्टर खत्म करने का। Sir 242 sir definition of foreign company, incorporate outside India, having a place of business in India, whether itself or through agent, बोलो मेरे साथ, बोलो बोलो, whether physically or electronically and conducting any business activity in India. Sir next section अपन ने किया सर 380, जैसे वो लोग इंडिया में आते हैं तो सर क्या लेके जाएंगे, स्क्रैप है, स्क्रैप लेके जाएंगे किसके पास, आरओसी ऑफ न्यू दिल्ली के पास, form number FC one within thirty days of coming to India, मतलब registration of place of business in India, ठीक है, आपको एफसी वन में देने का है। सर स्क्रैप है, एस से सेक्रेटरी डायरेक्टर्स का डिटेल, नाम आता पता सब डाल लेने का। सी चार्टर महुआ हुआ in English, if not English certified translate copy. R registered office और प्रिंसिपल विदेश वाला। A authorised person resident in India. P principal place of business in India. E E E eligibility, none of the directors authorised person promoters are ever been debarred whether in India और आउटसाइड इंडिया फ्रॉम इनकॉर्पोरेटिंग और मैनेजिंग द कंपनी, ठीक है, एफसी वन में देने का है। सर थ्री एटी सिक्स सी दो चीजें इंक्लूड होती है, place of business include share transfer, share registration office. Sir three eighty six C हो गया, फिर उसका अपन ने किया sir three seventy nine, that's foreign to Indian. Foreign to Indian में क्या सीखा सर अपन ने, if in a foreign company, that's if in a foreign company, तो पहले फॉरेन कंपनी होनी चाहिए वो, if in a foreign company minimum minimum कितना, 50% of paid up share capital whether equity or preference is held either by Indian citizen or Indian company or combo, मतलब दोनों मिला के, whether singly or jointly, then such foreign company shall be deemed shall be deemed to be incorporated in India. It has to comply with chapter 22, मतलब foreign company के provisions and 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 such other provision as may be prescribed by CG. Prescribe नहीं किया वो सिलेबस में नहीं है, कौन से होंगे वो बताता रहेगा उनको।
Then 380, 380 is accounts of foreign company. Sir अपने को बैलेंस शीट मतलब एफएस देने का इंडियन बिजनेस का, लेटेस्ट सीएफएस के copy and accounts of company में जो फॉर्म्स है ना, balance sheet, PNL, cash flow, notes, okay, वो सब अटैच करने का है। आपको कुछ एग्जेम्पशन चाहिए, अप्लाई टू सीजी। Above document has to be in English, if not in English certified translated copy. Third, sir आपने को देने का list of place of business in India, form number FC three के अंदर। सर आपने को एनुअल रिटर्न भरने का है, अपने को फॉर्म नंबर नहीं, एनुअल रिटर्न में नहीं है। सर अपने को देने का है तीन चीजें, statement of related party transaction, repatriation of profits, transfer of funds if any, बराबर। फोर्थ, फोर्थ हो गया। Fifth point sir, all above documents should be certified by practicing CA. All the above documents should be submitted within 6 months from the last day of the financial year, within 6 months from the close of the financial year, बराबर। 381 खत्म। Sir 382, two disclosures, two disclosure. Sir name of the company and the country of incorporation, कहां लगाने का अपने को? हर ऑफिस के बाहर। Place of business in English and local language and on all letters, bills, notices in English. Number 2, the fact that the liability of members is limited, कहां लगाने का? ऑफिस के बाहर, place of business in English and local language and letters, bills, notices and prospectus in English, and prospectus in English. 383 service of documents. तो इसमें क्या सीखा अपन ने? अगर कोई भी आरओसी को कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी नोटिस, आरओसी नहीं, कोई भी अथॉरिटी को अगर डॉक्यूमेंट सबमिट करने का है, अगर उसने ऑथराइज पर्सन जो 380 में दिया गया है उसको दे दिया, it will be deemed to be served on the foreign company either by post और by electronic mode. 384 charges, section 71, 92, 128, 135, chapter 6, chapter 14 shall apply mutatis mutandis to foreign company. Sir जब मैं बात करता हूँ 92 एनुअल रिटर्न की, एनुअल रिटर्न में फॉर्म नंबर है FC4 within 60 days from the from the from the close of the financial year, बराबर। सर थ्री डी चार हो गया। Three D seven contents of prospectus, three D seven was contents of prospectus. Sir prospectus के अंदर क्या क्या जाएगा? पहला, the instrument defining और constituting the constitution of company, मतलब महुआ हुआ। Number 2, the provision under which the company was incorporated. Number 3, sir address where the above documents can be inspected. D, date of incorporation. E, country of incorporation. F, address of place of business in India. Address of place of business in India. पहला तीन देने का जरूरत नहीं है। कब? If the prospectus issued after 2 years of commencement of business, आपको पहला तीन देने का जरूरत नहीं है। 389 annexures to prospectus, पीछे क्या क्या अटैच होगा sir? It has to be signed by the chairperson and 2 other directors. Sir पहले एक्सपर्ट का कंसेंट जाएगा। Number 2, material contract, sorry number 2 is contract with MD and manager, contract नहीं तो मेमोरेंडम दे दीजिए sir. Third, material contract not enter in ordinary course but entered in last 2 years, entered in last 2 years sir. फिर अंडरराइटिंग कॉन्ट्रैक्ट एंड एक power of attorney, power of attorney, that is 389। Sir 392 was penalty company के लिए 1 लाख से 3 लाख, 1 लाख से 3 लाख एंड कंटिन्यू डिफॉल्ट हो तो 50 रुपए पर डे, एंड ऑफिसर के लिए जेल यात्रा 25,000 से लेके 5 लाख, खत्म। 390 आईडीआर, सीजी रूल्स बनाएगा आईडीआर अगर इशू करना है, कौन इशू करेगा सर? एक कंपनी जिसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है या नहीं है, या होगा या नहीं भी होगा, मतलब whether और not it is a foreign company shall issue IDR. CG rules बताएगा, they have to comply with SEBI and RBI directions, खत्म। चार form, FC one registration, FC two alteration, FC three अपना list of place of business, FC four annual return, खत्म। पूरा चैप्टर हो गया, 5 मिनट में रिकॉल हो गया, खत्म।
अच्छा लगा हो तो इस बैंक में दो रुपये डिपॉजिट कर दीजिएगा। क्लियर? आ जाइए नेक्स्ट चैप्टर उठाते हैं अपन, छोटा सा चैप्टर कर रहे हैं अपन अभी पहले एनसीएलटी। एनसीएलटी मॉडल में आपको अलग से चैप्टर मिलेगा एनसीएलटी, चार से लेके छह मार्क का चैप्टर एग्जाम में आ सकता है एनसीएलटी। देखो अभी अब क्या कहता है guys, I repeat it again, it's a revision class, it's not for the first timers, क्योंकि हम बेस पे वो सब चीज़ें नहीं करते, बिकॉज मैं अज्यूम कर रहा हूँ आपने एक बार एटलीस्ट पढ़ रखा होगा। It's a revisionary batch, it's a revisionary class. अगर आपको डिटेल लेक्चर चाहिए तो आपको G D P D refer करना पड़ेगा। तो जो बच्चों ने पढ़ रखा है, आप मई बाईस एग्जाम देंगे या नवंबर बाईस एग्जाम देंगे तो आपको खाली इसलिए रेफर करना है। सो, यहाँ पर मैं एग्जाम्पल्स कम, चीज़ें थोड़ी फटफट चलेगी क्योंकि ये Revision वाली क्लास है, ध्यान रखना, ठीक है। Sir national company law tribunal, national company law appellate tribunal क्या कहता है? National company law tribunal, national company law appellate tribunal. अब क्या है सर, एक दुनिया की महान कंपनी है एबी लिमिटेड। एबी लिमिटेड कहता है मुकेश अंबानी की जो कंपनी है, माय दोस्त, my best friend, Reliance Industries Limited, अपना मुखिया, कुछ लड़ाई हो गई, मुकेश ने भी लड़ाई कर ली, इन लोगों को लड़ने का, इन लोगों को लड़ने का, तो क्या है इनके पास, कोर्ट जाए, कोर्ट फार्म वार्म सबमिट कर, बराबर। कंपनी से क्या बोलते हैं, मेरे बच्चे बाहर नहीं जाना चाहिए, नहीं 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 नहीं, मेरे बच्चे मेरे पास रहने चाहिए, मेरे बच्चे मेरे पास रहने चाहिए, मेरे बच्चे मेरे पास रहने चाहिए। तो ठीक है, तो एक कोर्ट जैसा एक डिपार्टमेंट बना दिया, उसको बोलते हैं अपन ट्राइब्यूनल। तुमको कौन भी तकलीफ है, अरे काहे तुम बाहर जा रही हो, तुम यहाँ आओ ना, यहाँ बैठो ना, तुम यहाँ पर सेटलमेंट करवाओ, जो भी करना है। किसके पास जाएंगे अपन? सर ट्राइब्यूनल। सर ट्राइब्यूनल मतलब national company law tribunal, national company law tribunal. Sir कौन? कंपनी, कंपनी का लड़ाई हो रहा है। अच्छा, कंपनी में बहुत सारे एम्प्लॉइज है सर, बहुत सारे एम्प्लॉइज है, इनकी लड़ाई हो रही है, एम्प्लॉइज की लड़ाई हो रही है, क्या को तुम कोर्ट जा रहे हो? ए मेरे बच्चे लोग, कंपनी में करना है, आना तू करना सू, किसने मना किया, करना sue with full force and effect करो, बाहर काहे जा रहे हो? अरे आओ ना जरा, अपने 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 मंदिर में जाओ। अपना मंदिर कौन सा sir? National company law tribunal. अच्छा, नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल, अरे अरे अरे, नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल ने डिसीजन दिया, आप खुश नहीं हो, खुश नहीं हो। बच्चों, जो इंसान खुश नहीं होता है उसको लॉ की भाषा में क्या कहते हैं? जो बच्चा खुश नहीं होता है जीवन में, अरे बहुत ही तकलीफ है सर उसको, सारा दिन रोता रहता है, रोता रहता है, उसको अपन इंग्लिश में कहते हैं अग्रीव्ड पार्टी। क्या कहेंगे बेटा? Aggrieved, aggrieved party, aggrieved, aggrieved. अगर वो अग्रीव्ड है कहां जाएगा सर? आगे वाले मंदिर पे जाइए, बड़े मंदिर में। बड़ा मंदिर कौन सा है सर?
सर बड़ा मंदिर है मेरा एटी, मतलब national company law appellate tribunal, national company law appellate tribunal. अच्छा, एटी ने डिसीजन दिया, आप खुश नहीं हो, और आगे जाइए, और बड़े मंदिर में जाइए। कहां जाएंगे सर अपन? और बड़े मंदिर जहां पे दो झंडे हैं सर, कहां जाएंगे सर हम लोग? एससी, मतलब क्या? Supreme court. सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, फिर भी हम लोग खुश नहीं है, आगे जाइए, किधर? घर पे, घर पे, घर पे। तुम लायक नहीं हो किसी चीज के लिए, तुम भैया तुम लायक ही नहीं हो किसी चीज के लिए। किधर जाने का? घर पे जाने का। सुप्रीम कोर्ट बाबू, supreme court is last authority, नहीं पसंद है घर जाने का, सीधा घर पे जाने का, ठीक है। तो पहले आप किसके पास जाएंगे? आप एनसीएलटी के पास जाएंगे, ठीक है। तो national company law tribunal, it's a body, it's a quasi judicial body. Quasi judicial मतलब सर ये कोर्ट जैसा होता है पर ये कोर्ट नहीं होता है। इसके जो डिसीजन होंगे वो बाइंडिंग होंगे, जो डिसीजन जो भी देगा ना, मतलब कोई भी पार्टी जो जाएगी यहाँ पर उन पर बाइंड करेगा ही करेगा। आप खुश नहीं है, यू गो आगे। आगे कहाँ जाएंगे सर अपन? National company law appellate tribunal. अब यहाँ खुश नहीं, आप आगे जाएंगे कहाँ पर? Supreme court. Supreme court sir, supreme court के बाद अगर आप खुश नहीं है तो आप कहाँ जाएंगे सर? आप घर पे जाएंगे, आप बेटा घर पे जाएंगे। अच्छा अच्छा सर, एनसीएलटी से खुश नहीं, हम लोग आगे जाना चाहते हैं एनसीएलटी के पास कितना डेज है? 45 days, 45 days from the date of the order of NCLT. 45 days बीत गया। Guys, you stay in a country called as India. यहाँ तो तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। अरे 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 सर, अरे 45 डेज बीत गया सर, अब क्या करें सर? आगे जाओ, एक्सटेंशन की भीख मांगेंगे। कितना दिन? 45 days. Normal time limit 45 days, extended time limit 45 days. अच्छा, एटी के पास गए, एटी ने डिसीजन दिया, खुश नहीं है, आगे जाएंगे सुप्रीम कोर्ट, 60 डेज। बेटा कितना दिन? 60 डेज। 60 दिन बीत गया। अरे सर मेरे बाबा बाबा मेरे भाई के मामा के चाचा के ताऊ के बेटे की शादी सर, शादी में महीना आता था, मैं काम कर रहा सर, डेज भी खत्म हो गया, क्या करूं sir? Extension 60 days. Normal time limit 45 days, extension 45 days, normal time limit 60 days, extension 60 days. So NCLT से एनसीएलटी जाना है अपने को 45 45, एटी से सुप्रीम कोर्ट जाना है अपने को 60 60। ओके सर, भले वो एनसीएलटी हो भले वो एनसीएलटी हो, इनके पास डिसीजन देने का जो टाइम लिमिट है, इनके पास डिसीजन देने का जो टाइम लिमिट है बेटा कितना है? 3 मंथ्स। अब ये लोग ने भी डिसीजन नहीं दिया 3 महीना, जैसे केस है इनके पास आएगा, इनको 3 महीने में डिसीजन देने का है, 3 महीना बीत गया, डिसीजन नहीं दिया, कोई बात नहीं, एक्सटेंशन करेंगे। कितने दिन का? 90 डेज। होता वो तीस थ्री मंथ ही है, पर वहां पर मॉडल में आप देखोगे वहां पर 90 डेज लिखा हुआ है, तो अपन एकदम सेफ खेलेंगे, 90 डेज लेके जाएंगे अपन में। 3 months extension 90 days, 3 months extension 90 days, chapter over.
भगाया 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 भगाया, दौड़ाया, कुत्ते की रेस में नंगा दौड़ाया। Correct, crash, fast track, revision, इतने पैसे में इतना ही मिलता है बेटा, इतना ही है चैप्टर में, चैप्टर में इतना है, कोई दो, दो तीन और कॉन्सेप्ट है, इतना ही है। अब मुझे नहीं पता आपने क्या पढ़ रखा है, इतना क्या पढ़ रखा है, बट बेटा इतना ही है, इतना ही है। देखो एक दो और छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है, इतना ही है। सर 407 एक सेक्शन है जहां पर डेफिनेशन की बात होती है, क्या कहते हैं? CG has constituted NCLT which is a quasi judicial, जैसे कोर्ट होता है ना, court is a judicial body. Court जो था, कोर्ट जब डिसीजन देता है तो it's a judicial body. जैसे अपन बोले state consumer forum, national consumer forum होते हैं, वो भी जब डिसीजन देते हैं वो भी बाइंडिंग करता है, तो क्योंकि वो क्वासी जुडिशियल बॉडी है। सेम वे जब एनसीएलटी डिसीजन देगा ना, वो भी बाइंडिंग करेगा, तो it's not a judicial body but it's a quasi judicial body, मतलब part judicial. Sir to adjudicate मतलब सुनवाई करने के लिए the matters related to companies in India. So any person aggrieved by NCLT may prefer an appeal to NCLAT, may prefer an appeal to NCLAT. अपन बात कर ही चुके हैं National Company Law Appellate Tribunal. Sir NCLAT कहां कहां से अपील सुनेगा? सर एनसीएलटी के जो डिसीजन है उसके खिलाफ नफरा, नफरा तो भी नफरा में भी अगर आप अग्रीव्ड हो तो सीएलओ के वो बोला गया अपने ऑडिट में, नफरा नफरा नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी, अगर वहां से भी अग्रीव्ड हो तो नफरा पे अगर आप अग्रीव हो, आप आगे अपील करने जाओगे तो नफरा वालों ने अलग से बॉडी नहीं बनाया, वो बोला कि काम करो, ये जो हमारा बॉडी है ना, कौन सा बॉडी, एनसीएलएटी, इनसे सुन लीजिए, ये लोग आप अपील सुन लेंगे। सो एग्जाम में एमसीक्यू में आ सकते हैं, तो एनसीएलएटी अपील कहां से सुनेगा सर? एनसीएलटी से सुन सकता है, नफरा से सुन सकता है, and orders as per competition act, competition act में भी तो अलग से बॉडी नहीं बनाई गई, बोला गया कि सारी अपील कौन सुनेगा, एनसीएलएटी सुनेगा। एनसीएलटी से, नफरा से, competition act. Option number D all of the above, any of the above. Option D all of the above, any of the above, MCQ में आ सकता है। सर डेफिनेशन है कुछ। सर प्रेसिडेंट मतलब कौन होता है? प्रेसिडेंट ऑफ ट्राइब्यूनल, मतलब जो ट्राइब्यूनल का जो नेता है उसका जो डेसिग्नेशन दिया, क्या दिया है? प्रेसिडेंट दिया है। एमसीक्यू। सर एटी, एटी का जो नेता है मतलब एनसीएलटी का, उसको नेता को क्या बोलते हैं? चेयरपर्सन। तो ट्राइब्यूनल में प्रेसिडेंट बैठता है, एटी में कौन बैठता है? चेयरपर्सन। एटी में कौन बैठता है? चेयरपर्सन। तो देखो टीपी ट्राइब्यूनल में कौन बैठता है? प्रेसिडेंट। एटी में कौन बैठता है? एटीसी, चेयरपर्सन। तो एमसीक्यू में ध्यान रखना, छोटी छोटी बातें हैं। सर ट्राइब्यूनल में जो नेता बनेगा कौन बैठता है उसको बोलते हैं अपन प्रेसिडेंट। अपीलेट ट्राइब्यूनल जो बैठता है उसको क्या बोलते हैं अपन? Chairperson. Chairperson. Sir member, member का मतलब क्या होता है? सर मेंबर मतलब सर कुछ होंगे जुडिशियल मेंबर्स जेएम, कुछ होंगे टीएम मतलब technical member. Sir judicial member मतलब कौन?
Law से पढ़े हुए लोग, लॉयर हो गया, हाई कोर्ट का जज हो गया, सुप्रीम कोर्ट का जज हो गया। सर टीएम मतलब सर जो सी ए सी एस वो लोग हो गए जो टेक्निकल मेंबर्स हो जाएंगे। हमको पहले डीप में हुआ करता, अभी वो नहीं, अब सिलेबस में सब कुछ हटा दिया गया है, इतना ही पढ़ना है। सर प्रेसिडेंट और चेयरपर्सन कौन होंगे? सर वो हमेशा जुडिशियल मेंबर होंगे, मतलब जुडिशरी से रिलेटेड, Law से रिलेटेड लोग होंगे। तो जो पहला सेक्शन है बेटा 407, खाली वो रीड करना है आपको एमसीक्यू के लिए, बाकी नॉट इंपॉर्टेंट फॉर डिस्क्रिप्टिव। ठीक है सर, क्या क्या हो सकता है दादा सुनो अभी। Sir it's a quasi judicial body, बराबर। अगर आप खुश नहीं, आप जाओगे एनसीएलटी के पास, तो एनसीएलटी अपील कहां से सुनेगा? एक तो एनसीएलटी से सुनेगा सर, फिर वो नफरा से सुन सकता है, कंपटीशन एक्ट से सुन सकता है, बराबर। सर कौन कौन बैठेगा? सर टीपी ट्राइबल में जो बैठेगा उसका नाम होगा प्रेसिडेंट, एटी का जो नेता होगा उसका नाम होगा चेयरपर्सन। सर मेंबर्स कौन कौन हो सकते थे? जेएम और टीएम हो सकते हैं, ठीक है, जेएम और टीएम। जो नेता होंगे चेयरपर्सन और जो प्रेसिडेंट बनेगा वो हमेशा कौन चाहिए? Law से रिलेटेड, Law से रिलेटेड लोग होने चाहिए हमेशा, ठीक है। सर ऑर्डर्स ऑफ ट्राइब्यूनल, अब देखो orders of tribunal. So the tribunal after giving an opportunity of being heard, ऊब रूब मतलब वो रीजनेबल अपॉर्चुनिटी बीइंग, मतलब ऊब भौंकने का मौका, may pass such order as it think. तो जो भी पार्टी आई वो अपने हिसाब से, ट्राइब्यूनल अपने हिसाब से डिसीजन दे देगा। सर अभी ट्राइब्यूनल को लगता है कि सर मैं गलत हो गया कुछ, मेरे को रेक्टिफाई करने का, अमेंड करने का, ऑल्टर करने का, तो it shall within two years, MCQ descriptive ऐसा अगर इंस्टीट्यूट डेट देगा तो आपको केस पूछ सकता है। तो within two years from the date of order may rectify or amend any order pass by it if the mistake is brought to its notice by the parties. If the mistake is brought to its notice by the parties, sir वो अमेंड कर सकता है। So the tribunal within two years from the date of the order may rectify or amend any order passed by it if the mistake is brought to its notice by the parties. Sir, एक second. Provided no such amendment, no such amendment shall be made in respect of any order if the appeal has been pre- preferred against it. मतलब अगर अपील कर दिया है तो सर वो रेक्टिफाई नहीं करता। अपील मतलब कहां चला गया? पार्टीज एटी के पास चली गई है, तो सर आए एनसीएलटी तू रेक्टिफाई नहीं कर पाए। जनरली रेक्टिफिकेशन का ताकत है तेरे पास दो साल, within two years from the date of the order. But अगर पार्टीज ने अपील फाइल कर दिया है तो आप रेक्टिफाई नहीं कर सकते, आप रेक्टिफाई नहीं कर सकते। एमसीक्यू में आ सकते हैं, डिस्क्रिप्टिव में भी आ सकते हैं। Sir the tribunal shall send a copy of every order to all the parties concerned. अगर वो रेक्टिफाई करता है तो सर वो रेक्टिफाइड ऑर्डर आप दो साल के अंदर दे दीजिए हर पार्टी को। आपने रेक्टिफाई नहीं किया तो आपने ऑर्डर की जो कॉपी है वो भेज दिया, नॉर्मल है ना, तो आपको ऑर्डर की कॉपी देनी पड़ेगी हर पार्टी को। मेरे लिए इंपॉर्टेंट पार्ट यही है सर, अपॉर्चुनिटी बीइंग हर्ड देगा आपको, अगर उसको अमेंड करेंगे तो दो साल देगा आपको, दो साल में वो अमेंड कर सकते हैं ऑर्डर को अगर mistake is brought to its notice by the parties. अच्छा, हावेवर अगर अपील प्रीफर कर दी है तो सर आप आप रेक्टिफाई नहीं कर सकते हो। अगर अपील प्रीफर कर दे तो सर आप ऑर्डर रेक्टिफाई नहीं कर सकते हो। अच्छा, देन ऑर्डर की कॉपी हर पार्टी को दे दीजिए। फिर नीचे देखिए, very important point, no appeal, क्या बोलोगे आप? No appeal can be made to AT, no appeal can be made to AT against an order of T if it was made with the consent of parties.
मतलब sir no appeal can be made to AT against an order of T if it was made with the consent of parties. मतलब देखो अभी ऊपर 420 सेक्शन समझा आपको। अब ये 421, 22, 23 ध्यान से देखना। पार्टी किसके पास जाती है? एनसीएलटी के पास। अग्रीव्ड है, आगे जाएंगे 45 डेज के अंदर एनसीएलटी के पास, एक्सटेंशन 45 डेज। फिर एनसीएलटी ने डिसीजन दिया, खुश नहीं है अपन, आगे जाएंगे 60 डेज के पास सुप्रीम कोर्ट के पास, खुश नहीं है अपन, एक्सटेंशन मांगा अपन ने 60 डेज के बाद सुप्रीम कोर्ट के पास। सर भले वो एनसीएलटी हो भले वो एनसीएलटी, दोनों को डिसीजन देने का within 3 months, within 3 months, extension 90 days, extension 90 days. ठीक है, अभी इधर देखना, एनसीएलटी से एनसीएलटी जाने के बाद सेक्शन नंबर है 421, एनसीएलटी से सुप्रीम कोर्ट जाने का सेक्शन नंबर है 423, याद हो तो ठीक है, नहीं तो छोड़ सकते हो। 421, 423 दोनों एनसीएलटी और एनसीएलटी को जो डिसीजन देना है उसकी बातें लिखी हुई है 422 में, 3 मंथ्स और 90 डेज। कितना बेटा? 3 मंथ्स और 90 डेज। कहां लिखी हुई है सर वो? 422 में। फिर वो क्या बोलते हैं? No appeal can be made to AT against an order of T if it was made with the consent of parties. अरे एनसीएलटी ने डिसीजन दिया, तुझसे पूछा पार्टी, तुझसे पूछा पार्टी, दोनों ने हाँ बोला ना, बराबर, डिसीजन दे दिया। अब डिसीजन देने के बाद, डिसीजन देने के बाद वो बोलते हैं अरे नहीं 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 मेरे को तो अपील फाइल करने का है, नहीं नहीं नहीं, नॉट अलाउड। क्यों? अरे तुम्हारी रजामंदी से तुम्हारे डिसीजन दिया था। ये सेम से अपन इनकम टैक्स में भी सीखते हैं, डीटी पेपर में भी सीखा होगा ना आप लोगों ने। अरे पार्टी तुमसे पूछ के डिसीजन दिया, मैं तुमको अपील फाइल करें तो अलाउड नहीं। अगर आप अग्रीव्ड हो, अग्रीव्ड हो तो आप अपील फाइल कीजिए ना सर, तो ही तो अपील होगी। अगर तुमसे पूछ के मैंने डिसीजन दिया तो साला क्या अपील फिर? साला तुमने अभी शादी कर लिया, बाद में तुमको अभी डिवोर्स करेगा। अरे नहीं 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 सर, अलाउड नहीं है, अलाउड नहीं है। क्लियर? देखो अभी सो पहला सेक्शन जो याद करने के सर 420, वो क्या बोलते हैं? Orders of tribunal. तो ट्राइब्यूनल ऑर्डर पास करके after giving opportunity of being heard, अच्छा उसको अगर रेक्टिफाई करके तो 2 साल है सर, अगर अपील फाइल कर दे तो रेक्टिफाई नहीं हो सकता, एंड ऑर्डर की कॉपी सब पार्टी को दे दीजिए। फिर हम बात करेंगे 421, 22, 23। 421 is 45 days, 45 days, 23 60 days, 60 days. 22 में क्या लिखा हुआ है? इन लोगों को जो ऑर्डर देने का है 3 महीना एक्सटेंशन 90 डेज है। अगर पार्टी से पूछ के डिसीजन दिया है तो अपील फाइल नहीं होगी, अपील फाइल नहीं होगी। सर 424 क्या कहता है? Procedure before T and AT, procedure before T and AT, section number क्या है? 424। ध्यान से सुनना अभी, तो ये आपको एमसीक्यू में आ सकता है, ये आपको केस में भी आ सकता है। It says any decision given by T और AT shall be sent for execution to the court within within the local limits of jurisdiction. तो टी और एटी ने डिसीजन दे दिया, अब उसकी जो इंप्लीमेंटेशन होगी वो कोर्ट के जरिए होगी ना। अभी इंडिया में जब भी बोलते हैं ना कि बिल्डिंग तोड़नी है तो कोर्ट का तो ऑर्डर लाना पड़ता है ना अपने को, डिसीजन दे दिया बॉडी ने, जैसे कॉम्पिटिशन एक्ट वाले ने डिसीजन दे दिया कुछ, बीएमसी म्युनिसिपैलिटी वाले ने डिसीजन दे दिया, ठीक है, बट कोर्ट का तो डिसीजन लगेगा ना साथ में, तो कोर्ट की कॉपी लेके जाइए। कौन से कोर्ट से सर एग्जीक्यूशन करवानी है?
In case of a company, जहां पर कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस सिचुएटेड है, अगर कंपनी की बातें हो रही है सर, तो जहां पर कंपनी, अगर कंपनी के खिलाफ है तो कौन से कोर्ट की मदद लेनी है, जहां पर कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस सिचुएटेड है। इन केस ऑफ पर्सन, कोई इंसान के खिलाफ ये डिसीजन आया है sir, where such person resides और कैरीज ऑन बिजनेस और पर्सनली वर्क फॉर गेन, मतलब या तो वो रहता है जहां वो काम करता है सर, वहां से, वहां से वहां का जो कोर्ट है उसकी मदद ले लीजिए। तो ये प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट है, छोटा सा दो मार्क का तीन मार्क का, देखो आजकल डेढ़ डेढ़ मार्क के भी क्वेश्चन आ रहे हैं एग्जाम में, तो वहां पर आपको इंटरप्रिटेशन में आ सकते हैं। अगर कंपनी है तो कहां जाएंगे सर, जहां पर कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस सिचुएटेड है। किसी इंसान के खिलाफ इंप्लीमेंटेशन कौन से कोर्ट्स की मदद लेंगे सर, जहां पर वो रहता है, वो इंसान काम करता है। और ये कॉमन है, ऐसा नहीं कि कंपनी से कोई भी एक्ट पढ़ रहे हो आप, फॉर्मूला पढ़ रहे हो, और फिर फेमा पढ़ रहे हो, सब जगह पर ये कॉमन है, यही कॉमन है सर। 431, फोर, बाकी तो पूरा प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट है 25 से लेके 30 तक। एक 31 वाला सेक्शन है जहां पर कुछ काम की बात एग्जाम में आ सकती है। अब क्या हुआ, हमने क्या बोला सर, ट्राइब्यूनल में कौन बैठेगा, प्रेसिडेंट बैठेगा। कौन होता है सर, वो जुडिशियल मेंबर होता है, मतलब वो डेफिनेशन है, मतलब उसकी क्वालिफिकेशन क्या है वो बताई गई है, पर हमको सिलेबस में नहीं है सर, सिलेबस में नहीं है। अच्छा सर, एटी में कौन बैठता है सर, एटीसी मतलब चेयरपर्सन बैठेगा, वो भी कौन होना चाहिए, जेएम होना चाहिए। अब जैसे ट्राइब्यूनल में बोला गया हाई कोर्ट का जज होना चाहिए, 5 साल का एक्सपीरियंस, ऐसा लिखा हुआ है हाइपोथेटिकली। अब भाई साहब का जो क्वालिफिकेशन है वो उसको जज बने 3 ही साल हुआ था, हमने उसको क्या कर दिया, प्रेसिडेंट बना दिया। अब वो क्या हो गया, ट्राइब्यूनल में बैठा हुआ है, उसने जो डिसीजन दिया उसने डिसीजन दे दिया, पर जो क्वालिफिकेशन है वो तो गलत है ना सर। तो जिस पार्टी को डिसीजन दिया, जिस पार्टी के खिलाफ डिसीजन दिया, वो पार्टी बोलता है प्रेसिडेंट तेरी औकात ही नहीं है डिसीजन देने की, तू लायक ही नहीं डिसीजन देने का। बोलो, उसने बोला, पार्टी ने बोला अरे ट्राइब्यूनल तू गलत है क्योंकि तेरा प्रेसिडेंट ही गलत है, उसको तो 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो 3 साल का एक्सपीरियंस है, तो ये डिसीजन गलत क्योंकि तू गलत। बोलो, are the decisions valid, are the decision बच्चों valid given by the tribunal? बोलो, are the decision valid? Sir the answer is yes, it is valid. It says no act, no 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 act or proceeding of T or AT shall be questioned or shall be invalid merely on the ground of existence of any vacancy or defect in the constitution of the T or AT as a case may be. अगर टी और एटी में जो संविधान बना है, जो कॉन्स्टिट्यूशन बना है, संविधान मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशन बना है, टी और एटी की जो कमेटी बनाई है, अगर वो गलत भी है ना, उन्होंने जो डिसीजन दिया होगा ना सर, वो वैलिड ही रहेंगे, वो वैलिड ही रहेंगे। एग्जाम में आ चुका है ये 4 मार्क का आंसर, वो वैलिड ही रहेंगे। सेक्शन नंबर कौन सा है, 431। No act or the proceedings shall be questioned or may be invalid merely on the grounds of any vacancy or defect in the constitution of the T or AT as a case may be. Clear बच्चों? सेक्शन नंबर कौन सा है, 431। सेक्शन नंबर कौन सा है, 431। Section number 431। Easy, chapter is over.
चैप्टर इज ओवर, इतना ही है। बाकी जो जो सेक्शन दे रखे हैं ना मॉडल के अंदर, उसमें क्या है, वो डिस्क्रिप्टिव है, मतलब खाली वो रीड करना है, समझने के लिए प्रोसीजर रिक्वायरमेंट है, खाली समझने के लिए प्रोसीजर रिक्वायरमेंट, बाकी इतना ही है। चलो क्विकली रिकॉल करते हैं अपन। सर 420 में क्या सीखा था, ऑर्डर्स ऑफ टी, तो टी ऑर्डर देगा, अपॉर्चुनिटी बीइंग हर्ड देगा, टी उसको मॉडिफाई कर सकता है, अमेंड भी कर सकता है। कितना साल है उसके पास, 2 साल है। तो अगर पार्टी ने अपील फाइल कर दी है तो अमेंड नहीं हो सकता। ऑर्डर कॉपी सब पार्टी को सबमिट कर दो। 421, 22, 23 बहुत सिंपल है। एनसीएलटी एटी, एनसीएलटी से एटी के जाने के बाद 45 डेज एक्सटेंशन, 45 डेज। एटी से सुप्रीम कोर्ट के बाद 60 डेज, 60 डेज। सर टी और एटी को डिसीजन देने के 3 महीना, 3 महीना है, 90 डेज है, 3 महीना 90 डेज। 421, 422, 423, क्लियर। अच्छा, अगर पार्टीज की रजामंदी से डिसीजन दिया तो अपील फाइल नहीं हो सकती, अपील फाइल नहीं हो सकती। सर ये कहाँ देगा ऑर्डर? सर ऑर्डर आपको देना पड़ेगा, एग्जीक्यूट करवाना पड़ेगा कोर्ट के थ्रू। कौन से कोर्ट के थ्रू? अगर जहां पर, जहां पर कंपनी का ऑफिस है, कंपनी के केस में, या फिर जहां पर वो इंसान रहता है, अगर इंसान के प्रति है तो सर जहां वो रहता है या काम करता है वहां पर दे दीजिए। सर डिफेक्ट 431 डिफेक्ट्स, सर अगर कौन अपना जो एटी और एटी जो बनाया गया अगर वो डिफेक्टिव है सर, जो डिसीजन दिए होंगे वो वैलिड रहेंगे, जो डिसीजन दिए होंगे सर वो, वो वैलिड रहेंगे। सेक्शन नंबर कौन सा है? 431। क्लियर। रुक जाओ, एक अपने को करने का एक आंसर वो कर लेते अपन अभी। ये देखो एक ये सेक्शन है मॉडल में, पेज नंबर है 12.7। क्या कहता है देखो भी, power to seek assistance of chief metropolitan magistrate etcetera. सुनो अभी आपने डीटी में बच्चों सीखा होगा कि जब वो रेड वेड पड़ती है ना रेड, तो अगर अज्यूम करो असेसी है मुंबई का पर उसकी जो प्रॉपर्टीज है वो जयपुर में है, तो सर आपने मूवीज में देखा होगा ना, एक तो रेड मूवी में देखा होगा, स्पेशल 26 में देखा होगा, तो लोकल पुलिस की मदद लेते हैं अपन। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर है। क्या बोलता है देखो, द ट्राइब्यूनल में in the proceedings for winding up of a company, it's on model page number 12.7, read करें खाली समझ लो, और इन प्रोसीडिंग अंडर आईबीसी, तो कंपनी एक्ट का बंद हो रहा हो या आईबीसी के तहत बंद हो रहा हो, अगर उसको कोई कस्टडी में लेना है, क्या क्या, कोई प्रॉपर्टी, कोई बुआ या कोई document, so it may request, the tribunal may request in writing, किसको सर? सीएमएम को, सीजेएम को, सीएमएम को, सीजेएम को या फिर डीसी को, सीएमएम को, सीजेएम को, डीसी को, within whose jurisdiction the property, बुआ और अदर डॉक्यूमेंट्स आर केप्ट, बराबर। सर ट्राइब्यूनल रिक्वेस्ट करेगा किसको? सीएमएम को, सीजेएम को, डीसी को। अरे सर आपकी बुआ, मतलब ये जो क्लाइंट है, ये जो हमारे पास आया है, इसका बुक्स प्रॉपर्टी आपके जुरिस्डिक्शन में आता है, सर मुझे दे दीजिए। अब क्या होगा? तो जो सीएमएम, जो सीजेएम है, जो डीसी है, जिनको ये रिक्वेस्ट की गई है, वो क्या जाएंगे, भाग के जाएंगे, प्रॉपर्टी को जब्त करेंगे एंड जाके ट्राइब्यूनल को दे देंगे। वही लिखा है।
Sir, CMM, CJM or district within whose jurisdiction such property, books, all the documents under this act or corporate person under the said code, मतलब IBC वाले, are situated or found to take possession and the CMM, CJM or the DC shall on a request being made to him, क्या करेगा? Will take the possession of such property, books or papers and cause the same to be entrusted to the tribunal or other person authorized by it. कुछ नहीं है तो ट्राइब्यूनल रिक्वेस्ट करेगा किसको? CJM को, CMM को और DC को, ठीक है। अच्छा, अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी, कोई कस्टडी, कोई प्रॉपर्टी है, कोई बुक्स है, कोई डॉक्यूमेंट्स है आपकी कस्टडी में, फिर जैसे इनको रिक्वेस्ट किया वो लोग भाग के किसके पास जाएंगे? वो लोग प्रॉपर्टी सीज करेंगे, मतलब कस्टडी में लेंगे एंड जाके ट्राइब्यूनल को दे देंगे, या ट्राइब्यूनल ने बोला कि मिस्टर राम को दे दें तो राम को दे देंगे, any person authorised by it. Sir अब इंसान नहीं दे रहा है तो बाउंसर्स को बुलाया, पुलिस को बुलाया, मारा पीटा, कुछ भी किया होगा, कर सब कर सकता है। हाँ सर, माई बाप हो गए यहाँ पर। The CMM, the CJM और the DC, the CMM और CJM और DC may take or cause such steps or use to be used such force as may be in opinion may be necessary. बिंदास बिंदास, जो ताकत लगाना लगाओ, प्रॉपर्टी को लेकर आओ, लेकर आओ प्रॉपर्टी को। No act of CMM, CJM or DC shall be called in question by any court or before any authority on any ground whatsoever. अरे कोई छोटा मोटा एक्ट नहीं है, आईबीसी के तहत बाइंड अप हो रहा था, कंपनीज एक्ट के तहत बाइंड अप हो रहा था, तो सीएमएम, सीजीएम, डीसी को सुप्रीम ताकत दी गई। उनको जब बेटा सुप्रीम ताकत दी गई है तो उनके पास ताकत है कि प्रॉपर्टी जब करे, तुम चले गए कोई एक्ट में, कोई बीच में आके उंगली नहीं कर सकता, नहीं नहीं नहीं, कोई उंगली नहीं कर सकता, सुप्रीम ताकत है। तीन पॉइंट में आंसर खत्म। इतने अलग ना सीएमएम, सीजीएम, डीसी, इनके पास ताकत है कि प्रॉपर्टी, बुक्स, डॉक्यूमेंट्स की उनके पास है, तो सर ट्राइब्यूनल रिक्वेस्ट करेगा उनको, वो लोग क्या करेंगे, जाके कस्टडी लेंगे एंड जाके ट्राइब्यूनल को दे देंगे। अच्छा, इनको जो ताकत लगाने लगाएं तो सर कोई भी एक्ट, कोई भी कोर्ट बीच में आके उंगली नहीं कर सकता। ध्यान रखना, हर जगह पर ये रूल लिखा है कि अगर कंपनीज एक्ट चले तो कंपनीज एक्ट सुप्रीम है, कोई भी छोटा मोटा एक्ट, कोई भी छोटा मोटा कोर्ट बीच में उंगली नहीं कर सकता। सेम पॉइंट पढ़ेंगे अपन फॉर्मूला में, सेम पॉइंट फॉर्मूला में, सेम पॉइंट फेमा में। देखो नीचे लिखा हुआ है वही, civil court not to have any jurisdiction, no civil court will have any jurisdiction to entertain any suit or proceeding under in, in respect of any matter जहां पर कंपनीज एक्ट चल रहा होगा, मतलब ट्राइब्यूनल जो डिसीजन है। ये सेम पॉइंट आप फेमा में सीखोगे, सेम पॉइंट आप फॉर्मूला में सीखोगे। हर एक्ट का, हर कोड का यही मेन पॉइंट होता है कि कोई भी दूसरा कोड आके बीच में उंगली नहीं कर सकता। क्लियर? ये सीएमएम और सीजीएम वाला जो पॉइंट है, ये मैंने आपको क्यों पढ़ाया? दिसंबर 21 का क्वेश्चन यही है, दिसंबर 21 पिछले टाइम का क्वेश्चन यही था। ठीक है, तो नोट्स में क्या कीजिए, वहां लिख दीजिए पेज 12.7 रेफर सेक्शन 429, 12.7 429। मैं नीचे वाला लिख देता हूं रेफर मॉड्यूल 12.7 पेज 429, हो गया।
इतना ही पढ़ना है, खत्म, फिनिश, समाप्त, ज्यादा था यू. एनसीईआरटी डन। चार से लेके छह मार्क का चैप्टर, फॉरेन कंपनी चार से लेके आठ मार्क का चैप्टर, ये चार से लेके छह मार्क का चैप्टर। कुल एक और चैप्टर खत्म हो गया। मजा आ रहा है, दो chapter done. I think it took approximately thirty five forty minutes, finish, clear. तो मैं दो चैप्टर हो गए, एक और चैप्टर कर फटाफट, एकदम ईजी है। आ जाइए आगे बढ़ते हम लोग, फटाफट अपनी बुक में खोल लीजिए corporate secretarial practice. Corporate secretarial practice basic सा चिंटी सा चैप्टर एकदम, दो से लेके चार मार्क का चैप्टर, दो मार्क से लेके चार मार्क का छोटा सा चैप्टर है। बाई चांस अगर आ गया, देखो भरोसा नहीं सही, आ भी सकता है, डिस्क्रिप्टिव में भी आ सकता है, एमसीक्यू में भी आ सकता है। आ जाइए फटफट, let's do it, let's do it, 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 come on guys. I hope आपको फॉरेन कंपनी पूरा समझ में आ गया होगा, आपको पूरा एनसीईआरटी रिवाइज हो गया होगा। अभी हम लोग कर रहे हैं सेक्रेटरियल प्रैक्टिस चैप्टर। जनरली लोग इस चैप्टर को छोड़ जाते हैं। सर कहता क्या ये, सर इंडिया में मीटिंग कितने प्रकार की होती है? सर दो प्रकार की। कौन कौन सी? बोर्ड मीटिंग और मेंबर्स की मीटिंग। कौन कौन सी सर? बोर्ड मीटिंग और जनरल मीटिंग। जनरल मीटिंग कितने प्रकार की होती है सर? दो, एनुअल जनरल मीटिंग और extra ordinary general meeting. Annual general meeting और extra ordinary general meeting. Sir India में रेजोल्यूशन कितने प्रकार के होते हैं सर? दो, एक बोर्ड का रेजोल्यूशन और एक मेंबर का रेजोल्यूशन। एक बोर्ड का रेजोल्यूशन और एक मेंबर का रेजोल्यूशन। फिर बोर्ड रेजोल्यूशन में सर एक होगा बीआर, मतलब वो कौन सा होता है हमेशा मेजॉरिटी। पूरे कंपनीज एक्ट में, through out the companies act जब भी आप बात करोगे ना रेजोल्यूशन की, हमेशा क्या बोलेंगे अपन? मेजॉरिटी वाला रेजोल्यूशन। कौन सा बेटा रेजोल्यूशन होगा हमेशा मेजॉरिटी, मतलब मोर देन फिफ्टी परसेंट वाला। जहां भी यूनैनिमस लिखा होगा, यूनैनिमस बीआर, वहां पर कितना बेटा? हंड्रेड परसेंट है, वहां पर हंड्रेड परसेंट है। यूनैनिमस बीआर मतलब वहां पर हंड्रेड परसेंट है। सर मेंबर्स के लिए कौन सा रेजोल्यूशन? सर अगर ओआर की बात करते हैं अपन तो इट्स मोर देन फिफ्टी, अगर वो एसआर की बात करते हैं, एसआर की बात करते हैं तो इट्स बेसिकली सेवेंटी फाइव परसेंट, that's basically three fourth. ठीक है, ये आपको एमसीक्यू के लिए याद रखना है, बेसिक है, आपको पता होना चाहिए। सर बोर्ड रेजोल्यूशन मतलब हमेशा वो मेजॉरिटी वाला होता है। अगर वो यूनैनिमस कहते हैं तो इट्स हंड्रेड परसेंट SR, sorry hundred percent board का अप्रूवल। तो जब वो बात करते हैं ओआर की तो इट्स मोर देन फिफ्टी परसेंट, जब वो बात करते हैं एसआर की, एसआर की तो इट्स बेसिकली सेवेंटी फाइव परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट. Clear इतना चीज? सर एग्जाम में क्या क्या आ सकता है सर? ड्राफ्टिंग ऑफ रेजोल्यूशन आ सकता है, नोटिस आ सकता है, एजेंडा आ सकता है, मिनट्स आ सकता है। कितने मार्क का सर? चार मार्क के आसपास का आ सकता है आपको। ध्यान सुनो अभी बोर्ड मीटिंग के लिए अगर एग्जाम में आता है, देखो जनरल मीटिंग की जो बातें थी वो अपन आईपीसीसी इंटर में सीख ली थी आपने कि बोर्ड मीटिंग का नोटिस, सॉरी जनरल मीटिंग का नोटिस, मेंबर्स का नोटिस कैसे बनाने का है। फाइनल लेवल पे जब एग्जाम में आती है तो बात आएगी सर वो हमेशा बोर्ड, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की। आप बोर्ड बोल लो, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बोल लो, बीओडी बोलो, तीनों का मतलब सेम है। तो जब मैं बात करता हूं नोटिस की, नोटिस की ध्यान से देखना, अगर ड्राफ्ट करने को आ गया नोटिस, ड्राफ्ट करने को नोटिस आ गया तो कैसे बनाएंगे अपन? सर आप हेडिंग देंगे नोटिस, फिर वहां पर एक प्यारा सा कंपनी का नाम लिखे, दुनिया के नंबर वन कंपनी का नाम लिख दो, पक्का मार्क्स मिलेगा, पक्का। एबी लिमिटेड। एड्रेस लिखो प्यारा सा, अपने घर का एड्रेस मत लिखना, एग्जामिनर आएगा नहीं। 420 जी मुन्नी नगर, शीला रोड, धारावी वेस्ट, मुंबई 2। तो मैंने मेरे घर का एड्रेस लिख दिया। सिन नंबर ये लिखना पड़ेगा, सिन नंबर भरने की जरूरत नहीं, पर सिन लिख कर आना, क्योंकि कंपनीज एक्ट 2013 के तहत हर लेटर हेड पे सिन नंबर लिखना अनिवार्य है, मैंडेटरी है, जरूरी है। Then you write serial number, मतलब वो लेटर हेड का नंबर होता है आपका, and then date, and date, D A T date. बेटा आईपीसी से मैं सीखा था, जब मैं जनरल मीटिंग की बात करता हूँ, जनरल मीटिंग की बात, तो जनरल मीटिंग में अपना जो डेज होता है वो होता है 21 दिन का गैप, मतलब मीटिंग और नोटिस में 21 दिन का गैप होता है, 21 क्लियर डेज, याद है कुछ 21 क्लियर डेज मेंबर्स की मीटिंग के लिए। अच्छा, जब मैं बात करता हूं बोर्ड मीटिंग का, अपन सीखेंगे आगे डायरेक्टर्स में, बोर्ड मीटिंग में बेटा कितने दिन का गैप होना चाहिए? 7 दिन का गैप होना चाहिए। कितने दिन का बेटा? 7 दिन का गैप, 7 डेज का गैप होना चाहिए, मतलब ऑल डे, संडे मंडे ट्यूसडे सब मिला के 7 दिन का गैप होना चाहिए। मतलब सर पहले नोटिस पहले आएगा कि मीटिंग पहले होएगी? पहले नोटिस पहले आएगा कि सर मीटिंग पहले होगी? सर पहले नोटिस आएगा उसके बाद मीटिंग होती ना। अरे मीटिंग में जाने के कान में जाके थोड़ी बोलेंगे ए आना, ए चलना, नहीं सर, अपने को नोटिस देना पड़ेगा। तो नोटिस देने के लिए, नोटिस देने के बाद 7 दिन का गैप होना चाहिए। सब अपने को बोर्ड मीटिंग में सिखाया जाएगा, ठीक है। सर नोटिस कैसे बनेगा? बहुत सिंपल, अपने टूटी फूटी इंग्लिश में लिखो, चलेगा, मार्क्स मिल जाएगा। No cancellation, no scribbling, no overwriting. Sir notice is hereby given that the meeting of board, meeting of board, exam में पूरा लिखने का board of directors. Notice is hereby given that the meeting of board of directors of AB Limited will be held on Monday. Why Monday? My life, my rules. The 10th day of May, 10th day of May. So why May? Spelling. मेरी मर्जी, स्पेलिंग। अरे फरवरी, फरवरी, अक्टूबर, स्पेलिंग। अब मई वाले बच्चों को तुमको स्पेलिंग फिर भी नहीं आना ना, मई का भी क्या करो, या नवंबर वाले, अगर तुम्हारे नवंबर में एग्जाम है तो हॉल टिकट निकाल लेना, हॉल टिकट पर जो डेट लिखो ना वो चुपचाप चिप करा जाना, मेरे को मस्ती नहीं चाहिए, because it is drafting. Exam में आता है तो सीधा 4 मार्क का आंसर आएगा, मेरे को 4 में से 4 चाहिए यहाँ पर, ठीक है। 21, तुमको जो 22 लिखना है 22 लिख लो, 21 लिखना है 22, जो तुमको लिखना लिखो, 23 मत लिखना क्योंकि वो आया नहीं अभी तक। At the registered office of the company डा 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 डा, ये सेम एड्रेस यहाँ कॉपी करना होता है, सेम एड्रेस जो ऊपर लिख रहे हो वो लिखना, रजिस्टर्ड ऑफिस का ही ऊपर लेटर हेड पे है, पता चला कोई और लिख कर आ गया वहां पर, नहीं नहीं, सेम एड्रेस लिखना। अगर क्वेश्चन में एड्रेस दिया है तो वही चेपना, कंपनी का नाम दिया वही चेपना। I know I love you too, you love me, नहीं तो हम लोग को तो ए बी लिमिटेड का लिखना, अरे बढ़िया बढ़िया अच्छी बात है, पर अगर क्वेश्चन में एड्रेस दिया है, कंपनी का नाम दिया है, तो वही लिखने का अपने को। मेरे को पता प्यार है, हम सब में एक दूसरे से प्यार है, बट बेटा प्यार में फिर तकरार हो जाएगा ना, मार्क्स नहीं मिलेंगे तो फिर।
At 9:30 AM, at 9:30 AM to transact the following business, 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 at 9:30 AM. So why 9:30 AM? मेरी मर्जी। हाँ, कंपनीज एक्ट के हिसाब से अपन 9 AM to 6 PM में जनरल मीटिंग कर सकते हैं, वो बिजनेस आवर्स होते हैं। बाकी बोर्ड मीटिंग के लिए रूल नहीं है, बोर्ड मीटिंग अपन नॉन बिजनेस आवर्स में भी कर सकते हैं। सीखा हुआ थोड़ा बहुत तो, तो मेरे को सुबह साढ़े चार बजे लिखना लिखो, दोपहर को लिखने का ढाई बजे बोपारे बोपारे लिखो, सुबह दो बजे करो, नॉन बिजनेस आवर्स में भी होता है, पर आप लोग सेफ खेलने का नाइन थर्टी ए एम। एक सेकेंड, कुछ टेक्निकल बातें देखो। मैंने मीटिंग बुलाई है कब? टेंथ मई को। तो सर जब नोटिस की जो गैपिंग देखनी है अपने को, it has to be before, बराबर। तो जिस दिन मैं नोटिस भेजूंगा वो ये वाली डेट आएगी। सर मिनिमम कितने डेज का गैप रखने का है? अब बाबू मिनिमम कितने डेज का गैप रखने का है? मिनिमम सेवन। पागल जैसा बैक कैलकुलेशन का इसका आंसर है सर नाइन एट सेवन सिक्स, अरे मिनिमम सात बोला है ना, ज्यादा भी तो हो सकता है, तो ज्यादा गैप रख लीजिए, ज्यादा गैप रख लीजिए। सर मैं अगर दस दिन का गैप रखूंगा सर फर्स्ट, फर्स्ट में आएगा, तो फर्स्ट में तो लेबर डे है, महाराष्ट्र में तो लेबर डे होता है। अरे भाई तो अट्ठाईस रख ले, पच्चीस रख ले, छब्बीस रख, जो रखना है रख लेना, क्या फर्क पड़ता है, समझा आपको? सो सर ये टेक्निकल बातें एग्जामिनर जरूर चेक करेगा, ये गैप, गैप की बातें देखेगा देखेगा एग्जाम में आता है तो। सर भाई साहब ने जॉन सीना का जीना लिख दिया यहाँ पर, मिस्टेक है, अ गेंडा, इट इज अ गेंडा। सर अ गेंडा मतलब, अरे मीटिंग में जो तुम चीजें करने वाले हो उसको क्या बोलते हैं अपन? अ गेंडा। It's UK accent guys, you won't understand, it's agenda. Sir पहला अगेंडा क्या होगा? To confirm the minutes of the previous board meeting, to confirm the minutes of previous board meeting. एक सेकेंड, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है draft the minutes for first board meeting, तो ये मत लिखना ना हमको ए बी सर सिखाया, नहीं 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 नहीं, अरे प्यार है पर बेटा थोड़ा सा दिमाग भी लगा लीजिए। अगर पहली बोर्ड मीटिंग है तो ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा। फिर number two, number three, number four, जो तुमको लिखने का लिखो। Number two, number three, number four, जो तुमको लिखने का लिखो। इतना सारा डायरेक्टर पढ़ेंगे अपन, जो तुमको चेपना लिखो। बाय बैक करवाने का है अपने को, बोनस इशू देने का अपने को, सर डिविडेंड रिकमेंड करवाने का, ऑर्डर्स का अपॉइंटमेंट रिकमेंड करवाने का, जो लिखने का लिखो, तुम्हारी फेवरेट पूरा कंपनी से शेप देने का। पर दो तीन चार खाली ती, तीन लिखने हैं। फिफ्थ मेरा favourite, any other matter with the permission of chair. कुर्सी से परमिशन लेते हुए, कुर्सी से परमिशन लेते हुए, any other matter with the permission of chair. पांच ही, ऐसे तो पूरा पेज भर दोगे, पूरा बत्तीस बत्तीस पेज भर दोगे, पांच ही लिखने का है। फिर नीचे for and on behalf of the board X Y Z secretary, Ram Shyam Rahul Sheena Meena Tina नाम नहीं लिखने का, एक्स वाई जी लिखने का, एक्स वाई जी सेक्रेटरी, समझो। चारों ओर क्या कर देने का इसके बॉर्डर।
चारों ओर क्या आ जाएगा इसके सर? बॉर्डर। चारों ओर क्या आ जाएगा इसके? बॉर्डर। बॉर्डर बनाने अपने को, क्लियर? इतू सा नोटिस है, चार मार्क का। बाई चांस तुमसे अगर मिस्टेक हो गई, बिजनेस की स्पेलिंग रॉन्ग हो गई, बिजनेस की स्पेलिंग, ठीक है। अब बहुत से जो प्यारी प्यारी लड़कियां होती है कैसे करते हैं, पेंसिल लेंगे प्यार से, हल्के हाथों से, एकदम हल्के से, बिजनेस। कुछ तो क्या करेंगे, यहीं लिख देंगे बिजनेस। कुछ क्या करेंगे, ऐसे तारे बनाएंगे, तारे, फिर तारे को जहां उनका दिल करेगा, जहां उनका दिल करेगा टेरेस पे ले जाएंगे बिजनेस, या जमीन पे तारे को जमीन पे उतार देंगे बिजनेस, यहां लिखेंगे बिजनेस। फिर मतलब उनको क्या लगता है, पेपर चेक करें ना, उनका सगा है, मतलब उनका चाचा मामा ताऊ ससुर जी, बराबर। वो क्या करेगा, तारा तो ढूंढेगा, फिर तारे को ढूंढेगा पूरे पेज पे कहाँ है, कुछ टाइम पास नहीं करेंगे, वहीं बाजू में लिख दो। कुछ लोग बहुत सारे प्यारे बच्चे क्या करते हैं अपने पूरा cut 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 cut, फिर लिखेंगे बिजनेस। दिख, बिल्कुल बिजनेस नहीं दिखना, बिल्कुल नहीं दिखे, सब एकदम एकदम नहीं दिखने का, पूरा लिख देंगे ऐसा। मैं क्या बोलता हूँ, छोड़ दो ना। अरे बाबू तुमको पता है स्पेलिंग मिस्टेक है, तुमको पता है, उसको नहीं पता। वैसा भी अगर तुमने कुछ कैंसलेशन वैंसलेशन कर दिया तो थोड़ा सा उसको नीटनेस तो दिखेगा नहीं, तो आधा मार्क काट देगा। वर्ड सिनेरियो में अगर उसने कहा स्पेलिंग में मिस्टेक है, मिस्टेक है तो भी वैसे भी काट देगा अगर उसका मन किया तो। अगर तुम उसको मौका देते हो कट के करके तो इट्स लाइक ले मेरी मार, तो, तो मारेगा ही ना वो तो फिर तो क्यों उसको रिस्क देने का अपने को? बिल्कुल नहीं, नहीं अपने को अपना रिस्क नहीं देने का है, सेफली खेलने का, प्ले सेफ। तुमको पता है ना स्पेलिंग मिस्टेक, उसको थोड़ी पता है, छोड़ दो। अभी इतना सारा भरा है अपन ने, बत्तीस पेज भरेंगे अपन, कहीं ना कहीं तो हो जाता है मिस्टेक, छोड़ देगा। एक सेकेंड, हर एक जगह ऐसा मत करना, नहीं नहीं सर ने बोला था कुछ भी मिस्टेक होगा स्पेलिंग छोड़ देगा। अरे एक दो कहीं ना कहीं पेपर में हो गया ठीक है, कट मत करना वहां पर, paper should be very neat. अरे दुल्हन है दुल्हन, सजाना पड़ेगा अपने को, दुल्हन को सजाओ, ठीक है। फिर तो मैंने आपको नोटिस सिखा दिया, आपको मैंने एजेंडा सिखा दिया। तो एजेंडा बेसिकली एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आ सकता। अच्छा ये कोई स्टैंडर्ड फॉर्मेट नहीं है, आप लेटर हेड लेफ्ट में बना सकते हो, राइट में बना सकते हो, नीचे बना सकते हो, कहीं भी बना सकते हो आप। पर अपन ने कैसे बना दिया कि नोटिस के बीच में अपन ने लेटर बना दिया, पीछे से लिख दी। एजेंडा भी ऐसे इट इज नॉट नेसेसरी कि वो बीच में आए, एजेंडा पीछे एनेक्सर के रूप में भी दे सकते हो। पर क्या होगा, अपना एग्जाम में टाइम वेस्ट होगा, अपन हेडिंग बनाएंगे, अंडरलाइन करेंगे, टाइम वेस्ट होगा। इट्स बेटर कि आप उसी में ड्राफ्ट कर दीजिए, ठीक है। तो नोटिस समझ में आ गया, एजेंडा समझ में आ गया। अब मीटिंग में जितनी भी चीजें हुई है, मीटिंग में जितनी भी चीजें हुई उसको क्या बोलते हैं अपन प्यार से, माइन्यूट्स ऑफ द मीटिंग।
क्या बोलते हैं इसको अपन? Minutes of the meeting, minutes of the meeting. Sir minutes कौन से टेंस में होगी? मतलब पास्ट टेंस या प्रेजेंट टेंस या future tense? Past, present या फुटूरे? सर मिनट्स तो हो चुका है ना सर। सर मिनट्स है वो हो चुका है, मतलब सर कौन सा? It will be basically, it will be basically future. कौन सा टेंस बेटा? हो चुका है, हो चुका है, past tense. Agenda future, future tense. Minutes जब बनेगी तो बेटा वो पास्ट टेंस में बनेगी क्योंकि हो चुकी बातें। एजेंडा बनेगा future tense, to recommend the auditor, to recommend the dividend, to consider buyback. Agenda में, मिनट्स में हो चुका है, हो चुका है। सो कंटेंट्स ऑफ मिनट क्या है, खाली अपने को रीड करने के बाद बहुत रेयर प्रोबेबिलिटी एग्जाम है, खाली आपको रीड करना है पेज 13.12 मॉडल से खाली रीड करने का, what are the contents of meeting. Sir क्या होएगा? सर नाम होएगा, डायरेक्टर कौन कौन अटेंड किया, सेक्रेटरी अटेंड किया, कंपनी का नाम, डेट, टाइम, कितने बजे मीटिंग हुई, फिर क्या क्या बात हुई, तो दो चार बातें जो अपने एजेंडा में पढ़ी ना वो लिख देने का। जब minutes were confirm of the previous board meeting, confirmed, मैं पास्ट टेंस में बोल रहा हूं अभी। Sir the board decided to, to recommend the appointment of Mr. Ram and Associates as the auditor of the company. Recommended, वहां पर था to recommend, यहां पर recommended, past tense बन जाएगा। तो कोई भी पांच छह बातें रीड कर लेने का खाली। फिर इसमें पेनल्टी है sir, if a person is found guilty of tampering with the minutes of meeting, he shall be punishable with jail यात्रा up to 2 years and 25,000 से लेके 1 लाख का फाइन, 25,000 से लेके 1 लाख का फाइन। ये याद करना पड़ेगा, एमसीक्यू में कभी आ जाए तो। सर मिनट्स बुक जब बनती है ना तो वो लूज शीट नहीं होती, वो बाउंड बुक होती है। बाउंड बुक मतलब एक किताब जैसा, वो स्पाइरल बाइंड हो सकती है या हार्ड बाउंड हो सकती है सर, जैसे अपनी नॉर्मल टेक्स्ट बुक नोटबुक जो बनती है, उसके हर पेज पे चेयरमैन का इनिशियल होगा, हर पेज पे चेयरमैन का इनिशियल और आखिरी पेज पे चेयरमैन का साइन होगा। ठीक है, मिनट्स बुक में कोई भी टेम्परिंग नहीं होनी चाहिए। मतलब सर जैसा मीटिंग में जो जो बातें हुई है वो सब उसमें लिख दीजिए। अब उसमें कोई छेड़खानी नहीं करता, छेड़खानी किया तो अप टू 2 इयर्स एंड 25,000 से लेके 1 lakh, up to 2 years and 25,000 से लेके 1 lakh, up to 2 years and 25,000 से लेके 1 लाख। ठीक है, अब मैंने भी आपको क्या बोला, मिनट्स बुक में जो भी बातें हुई है सब बातें मिनट्स बुक में आनी चाहिए। मीटिंग में जो भी बातें हुई है सब बातें आनी चाहिए। सब मतलब सर सब, बाबू सब मतलब सर सब, ऑल, एवरीथिंग, एवरीथिंग मतलब सर एवरीथिंग, एवरीथिंग आना चाहिए। अच्छा, अब क्या हुआ, आप लोग भी डायरेक्टर, मैं भी डायरेक्टर, हम लोग मीटिंग में गए। अब क्या हो गया, अपना जो राहुल है, अपना जो कैमरामैन है, वो क्या है थोड़ा सा भड़क जाता है जल्दी से, उसको गुस्सा आ जाता है, हंस मत, बहुत गुस्सा आ जाता है उसको। अब क्या हुआ, वो भी डायरेक्टर कंपनी का, गाली गलौज हो गया, थोड़ी माँ दी बहन दी गाली गलौज हो गई वहां पर, कोई बात नहीं, हो गई हो गई सर, सेटल करवा दिया सबको शांत। पता वो अरे आना तू, अरे आना, अरे हाथ तो लगाना, हाथ तो, हाथ पीछे है उसका, हाथ लगाना, कर दिया वहां पर थोड़ा सा, कोई बात नहीं। अब क्या हुआ, अपना एक स्टूडेंट है नितेश, क्या हुआ, वो मिनट्स बुक पढ़ रहा था, वो भी डायरेक्टर है, वो देखता है सारी बातें लेके, अच्छा अच्छा पर यार वो जो गाली जो हुई थी ना, मतलब माँ दी बहन दी जो झगड़ा हुआ था सर, वो बात नहीं है। वो गया चेयरमैन के पास, राइट चेयरमैन जरा इधर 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 इधर, तेरी माँ का साथ क्या चमाट चमट मार दिया हमको। A B sir like a dog he was barking in the revision, लेके कुत्ते सब भौंक भौंक के से कहा कि मिनट्स बुक में जो भी मीटिंग में हुआ है हर बात आनी चाहिए, हर मतलब सब, सब मतलब सब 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 बात आनी चाहिए। यार वो गाली नहीं लिखा इसमें, मस्त बोला था ना गाली, एकदम मस्त, मजा आया था हमको सुन के, गाली नहीं है। तो बच्चों आपसे सवाल ये है, चेयरमैन ने वो गाली की बातें नहीं लिखी है, नितेश ने चेयरमैन को चमाट मार दिया है, इज द चमाट वैलिड या वॉइड? प्यारे बच्चों बताओ, इज द चमाट वैलिड या वॉइड? तो द चमाट इज वॉइड। अरे सर चेयरमैन माई बाप है, चेयरमैन को अगर लगता है, क्या उसको अगर लगता है कि if any matter is detrimental to the person और to the company और टू द पब्लिक, डेट्रीमेंटल मतलब डेट्रीमेंटल, हानिकारक, अगेंस्ट है, तो क्या करेगा वो डिसाइड करेगा उसको, उसको इंक्लूड करूं या एक्सक्लूड करूं। चेयरमैन का फाइनल कॉल होगा कि क्या इंक्लूड करना है क्या एक्सक्लूड करना है, कोई कोई डिसीजन नहीं सर, चेयरमैन कॉल लेगा हमारा। तो चमाट वाज इनवैलिड। समझा आपको? सो आपके मॉडल के पीछे के क्वेश्चन है जरूर कर लीजिएगा, आया हुआ एग्जाम में, जो यहाँ लिखा हुआ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में। Sir the chairman has a discretion, spelling wrong है इसकी, स्पेलिंग रॉन्ग है, with regard to the inclusion और exclusion of any matter in the minutes of the following grounds, if it is defaming any person, or if it is immaterial to the proceedings, or if it is detrimental to the interest of company. तो चेयरमैन का डिस्क्रिशन है कि क्या इंक्लूड करना है क्या एक्सक्लूड करना है। डिस्क्रिशन है उसकी इच्छा, उसका wish. If section 118 that is provision of minutes of any meeting is contravened, then the company is liable for 25,000 and every officer who default shall be liable to 5,000 रुपए। सो अगर मिनट्स का कोई भी प्रोविजन तोड़ा तो 5 से लेके 25, मतलब ऑफिसर के लिए 5 है छोटी पेनल्टी, कंपनी के लिए 25,000 है। सर अगर आपने मिनट्स के साथ छेड़खानी की है, खाली मिनट्स का टेम्परिंग की है, तो ये 25 से लेके 1 लाख एंड 2 साल की जेल यात्रा, and up to 2 years and up to 2 years and up to 2 years. Minutes 118 का सेक्शन है, आईपीसी का सेक्शन है बेसिकली। तो कुछ भी अगर छेड़खानी होती है मिनट्स में, कोई भी प्रोविजन तोड़ा आपने, सो ऑफिसर के लिए 5 है, कंपनी के लिए 25 है, बट टेम्परिंग की मिनट्स के साथ टेम्परिंग की है तो ये वाली पेनल्टी है। क्लियर? अच्छा, एजेंडा की बात है, अगर किसी को रीड करनी है, नॉट इंपॉर्टेंट, खाली रीड करना है, क्योंकि देखो डायरेक्टर साहब पढ़ोगे पूरा वो सारा बात है एजेंडा में जाएगा, तो you have to read from 13.4। Minutes का एक फॉर्मेट दे रखा है इंस्टीट्यूट ने, वो करना जरूरी है। दैट्स ऑन पेज नंबर 13.12, 13.4, 13.1, खाली रीड करना है आपको। मिनट्स, मिनट्स हमेशा पास्ट टेंस में बनेंगे, ध्यान रखना, दिस इज इंपॉर्टेंट।
Then resolution final level पे एग्जाम में या तो नोटिस बनाने को आएगा, कम प्रोबेबिलिटी, फिर या तो मेरे को बनाने को आता है मिनट्स, सेकंड नंबर की प्रोबेबिलिटी। मैं जो फर्स्ट नंबर की जो प्रोबेबिलिटी है वो है सर रेजोल्यूशन, क्योंकि जब ओल्ड सिलेबस हुआ करता ना एग्जाम में हमेशा रेजोल्यूशन ही आता था, तो बेटा एग्जाम में रेजोल्यूशन बनाने को अपने को आ सकता है, रेजोल्यूशन बनाने को। तो जब रेजोल्यूशन बनाने को आएगा कैसे बनाने का, ध्यान सुनना, no cancellation, no scribbling, no overwriting. क्या लिखोगे सर सबसे पहले आप? Resolve that, resolve that, resolve that. By chance अगर ऐसा रेजोल्यूशन है जहां पर यूनैनिमस लगता है, मतलब हंड्रेड परसेंट अप्रूवल, वो खाली दो ही सेक्शन में मैं आपको सिखा दूंगा डायरेक्टर में कहां पर आएगा, बाकी हर जगह पर खाली रिजॉल्व दैट आएगा। अगर यूनैनिमस वाला है तो क्या बोलोगे? रिजॉल्व यूनैनिमसली, रिजॉल्व यूनैनिमसली, ये आई नहीं आएगा। Resolve unanimously pursuant to section so and so, जो भी सेक्शन अट्रैक्ट होता है of companies act 2013 and the rules made there under, there under the company B, the company B and is hereby decided that dot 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 dot. क्या करना है सर? क्वेश्चन छापने का है। डॉट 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 का मतलब क्या है सर? पूरा पूरा क्वेश्चन छापने का आपको इसमें पूरा क्वेश्चन। जैसे फॉर एग्जांपल बोला जाता है कि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट करने का है, तो मैं बोलता हूँ राहुल हमारा डायरेक्टर, ठीक है, तो राहुल शर्मा, क्या बोलोगे आप? Resolve that. Sir independent director के लिए लगता है ओ आर, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर लगता है ओ आर। सर कैसे पता चला? जब आप इंडिपेंडेंट डायरेक्टर सीख लोगे तब उसमें आपको आ जाएगा, it is O R. So it says resolve that pursuant to section 149, 149 4 6, 4 subsection 6 subsection है वहां पर, सबसेक्शन नहीं है तो ठीक है, 149 of Companies Act 2013 and the rules made thereunder, the company B and is hereby decided that to appoint Mr. Rahul Sharma holding DIN number so and so as the independent director of the company for the year 2022 to 20227, पांच साल के लिए होता है। कहां से मिला सर? प्रोविजन से मिला। तो थोड़ा बहुत प्रोविजन यूज करेंगे, ये ढांचा है आपका, ये ढांचा है। सर आपको पैरा चेंज करना है तो आप वर्ड यूज कर लोगे resolve further that, resolve further that Mister X the secretary shall be responsible to comply with all the legal formalities in this regard and file necessary return with the पूरा पूरा registrar of companies, registrar of companies, registrar of companies, registrar of companies. समझा आपको? सो क्या बोला है सर? रिजॉल्व यूनैनिमसली, अगर यूनैनिमस आता है तो नहीं तो रिजॉल्व दैट, पहला para resolve that, para change हो रहा है resolve further that, para change हो रहा है बेटा resolve further that. Second para common आएगा, क्वेश्चन में कुछ भी दिया आपको पहले पैरा में ऐड करने देखा है। जैसे अगर बोला गया कैजुअल वैकेंसी के लिए डायरेक्टर अपॉइंट कर रहे हैं राजपाल यादव को, so resolve that pursuant to section 161 subsection 4 है of Companies Act 2013 and the rules made thereunder, the company B and is hereby decided to appoint Mr. Rajpal Yadav holding DIN number so and so to be appointed as a casual vacancy director of the company from the date of appointment till the date of next annual general meeting.
हो गया। ये कहां से मिला नेक्स्ट एनुअल जनरल मीटिंग और the last day on which AGM should have been held, whichever is later. कहां से मिला सर ये, कहां से मिला? कैजुअल वैकेंसी के प्रोविजन से। तो जब आपका पूरा Revision करके हो जाएगा तो आप इजीली बना लोगे। मैं आपको ढांचा से करो, ये फॉर्मेट है, नहीं तो देखो हर सेक्शन का, हर मतलब सर हर हर सेक्शन का, हर सेक्शन का आपको इंस्टीट्यूट कुछ भी रेजोल्यूशन पूछ सकता है, क्योंकि कंपनीज एक्ट में जब भी काम होगा हमेशा आपको सेक्शन नंबर तो अभी हमेशा रेजोल्यूशन तो लगेगा ही लगेगा ना, तो कोई भी पूछ सकता है। तो rather than studying so many answers better एक, एक ढांचा पढ़ लीजिए। अच्छा, आप जब मॉडल देखेंगे आपके कोई ऑथर की बुक है, वहां पर वेयर भी यूज किया होगा, सो वेयर भी अलाउड है, वेयर भी अलाउड है। तो जब आप हेडिंग देंगे तो बेटा वेयर एस, जब पैरा शुरू करेंगे, जब पैरा चेंज करेंगे एंड वेयर एस, वो भी अलाउड है। पर मैक्सिमम टाइम इंस्टीट्यूट ने रिजॉल्व दैट ही लिखा हुआ है, एंड वो इजी इजीली याद हो जाता है। हैबिट पड़ी हो तो आप रिजॉल्व दैट से पढ़ लीजिए, वेयर एस भी अलाउड है, चलेगा। तो एक और पैरा ऐड करेंगे तो रिजॉल्व फर्दर दैट, एक और पैरा रिजॉल्व फर्दर दैट, एक और पैरा रिजॉल्व फर्दर दैट, एक ही बार आएगा। अगर सर मैं नीचे वेयर एस यूज करता हूं तो वेयर एस एंड वेयर एस, फिर and whereas and whereas and whereas, मतलब हर में एंड वेयर एस रहेगा, एंड एंड वेयर एस नहीं होएगा, एक ही बार एंड आएगा। अच्छा, जो आपने रिजॉल्व दैट वर्ड यूज किया ना बेटा, वो कैप्स में आएगा। रिजॉल्व फर्दर दैट यूज किया कैप्स में आएगा। बाकी आपको फुल स्टॉप मार के यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमर्स बनाने, इन्वर्टेड कॉमर्स, क्योंकि ये रेजोल्यूशन है, और इसको बॉक्स में डालकर आना अगर एग्जाम में आता है तो। क्लियर बाबू? हाँ, खत्म। सो मॉडल से आपको खाली क्या रीड करना है बेटा, एक 13.12 आपको मिनट्स बुक चेक करनी है, कंटेंट्स ऑफ मिनट्स का एक आंसर है, एक मिनट्स का फॉर्मेट है 13.12 में मिल जाएगा वो भी, और 13.4 में एजेंडा है, बस हो गया, खत्म, फिनिश, समाप्त, साला થઈ ગયું, પતી ગયું, पूरा खत्म हो गया, इतना ही है। तीन चैप्टर करा दिया आपको। फॉरेन कंपनी 4 से 8 मार्क, नंबर 2 एनसीएलटी 4 मार्क, 2 से 4 mark corporate sectoral practice. Cool है, चलो so we stop this class here. हमारा ये Revision हो गया है। इस चैप्टर, इस पूरे सेशन में 3 करा दिया आपको, इतना ही करना है आपको, और अपने क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। फॉर श्योर इसको बार बार देखिए, आपके दिमाग में बैठ जाएगा। नेक्स्ट Revision क्लास में मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको कुछ और 2-3 चैप्टर कराऊंगा, ऐसे अपने पूरे 18 खत्म हो जाएंगे। कूल है, bye guys, take care, enjoy, show some love, do like the video, comment and share with your friends. ये वीडियो दोनों चैनल पे जाएगा, भंवर सर के चैनल पे भी जाएगा, मेरे चैनल पे भी जाएगा। अगर आपको कोई लेक्चर चाहिए आपके दोस्तों को, भाई बहन को, या तो भंवर सर के थ्रू या तो अपने through, W W dot B B virtual dot com है, भंवर बोराना डॉट कॉम है, W W dot let's learn India dot in है। एंड कोशिश करना 70 लाने के लिए, मैंने स्टार्टिंग में नहीं बताया था आपको, तो 70 का तो एक तो बता दिया था आपको कि 70 अगर आता है तो फिर आपको एग्रीगेट का इश्यू सॉल्व हो जाएगा। दूसरा अगर 70 आता है तो इधर अ लंच और a dinner from my side at Taj, Bombay Taj.
शक्ल गरीब है बेटा, but I can afford, I will take you to Taj. मैं लेके जा चुका हूँ लोगों को पहले भी, अभी कोविड की वजह से बंद है क्योंकि बॉम्बे में भी 10 बजे तक रेस्टोरेंट खुले हुए, सबकी लिस्ट बनी हुई है, उनको लेके जाऊंगा फॉर श्योर। तो अगर आपको भी या तो रैंक आता है या अगर 70 आता है इधर ऑन Law और ऑडिट, क्योंकि मैं ऑडिट भी पढ़ाता हूँ एट इंटर फाइनल, अगर आपको कहीं भी आता है 70, लास्ट टाइम में आया है लोग ऑडिट में 72 आए, 72, 72, 71, 70, 4 लोग हैं ऊपर, वो ऑडिट में भी आता है, Law में भी आता है, ठीक है। अब की बार आखिरी बार, अब की बार मैं पार, यही नारा होना चाहिए, अब की बार आखिरी बार, अब की बार मैं पार, मैं पार, एम ए वाई पार। Cool, bye guys, take care. I hope आपको मजा होगा। ऐसे करते करते अपन सारा पढ़ लेंगे। Bye, take care.